हेलो दोस्तों, welcome back to our YouTube channel. तो दोस्तों आज के हम एक और नई वीडियो आपके साथ। इस वीडियो में बात करने वाला हूँ रीजनिंग की। ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि इस वीडियो में मैं लेके आया हूँ कम से कम कम से कम 400 से 500 क्वेश्चंस, ठीक है। 200 पेज हैं, ठीक है, जिसमें 2 से 3 क्वेश्चन हैं हर एक पेज में। तो आप वीडियो में शुरू से लेके एंड तक बने रहिए, क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कीजिए, कितने क्वेश्चन कर पाते हो, सभी तरह के क्वेश्चन है, ठीक है। और जो भी क्वेश्चन है वो सब आए हुए क्वेश्चन है। तो देखो पहला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, वृत्त बी कमलों को दर्शाता है। और पहले बता दूं, आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये ऑल एग्जाम के लिए, ठीक है, ये ऑल एग्जाम के लिए वीडियो है। तो क्या कह रहा है, बी कमलों को दर्शाता है, ठीक है। जो वृत्त बी है, ये वाला वृत्त बी, ये किसको दर्शा रहा है, कमलों को। और जो वृत्त ए है वो किसको दर्शाता है, पुस्तकों को, ठीक है। ये थोड़ा रह गया है, देखो जो वृत्त ए है वो किसको दर्शा रहा है, ये दर्शा रहा है पुस्तकों को, पुस्तकों को। और आपका वृत्त बी किसको दर्शा रहा है, कमलों को। और जो वृत्त सी है वो किसको दर्शा रहा है, पेंसिलों को, पेंसिल। अब ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि कौन सी संख्या केवल पुस्तकों और पेंसिलों को दर्शाती है, कौन सा नंबर केवल पुस्तकों और पेंसिलों को दर्शाता है। तो देखो 4 और 16 दिखाई दे रहा है हमें, क्या दिखाई दे रहा है, 4 और 16 इसमें, ठीक है, 4 और 16। तो 4 तो तीनों में है, तो वो कह रहा है सिर्फ ओनली पुस्तकों और पेंसिलों को, तो वो हो जाएगा 16 नंबर। कौन सा हो जाएगा, 16, ठीक है। देखो ये 16 ही तो हो गया। ये कह रहा है कि केवल पुस्तकों और पेंसिलों को, वैसे ये दोनों कॉमन है, लेकिन ये 4 इसको भी तो दर्शा रहा है, किसको, बी को। और ये पुस्तक है सिर्फ, ये कमल है और ये पेंसिल है। वो पूछ रहा है पुस्तक और कमल, इन दोनों में कौन सा पार्ट कॉमन है, तो 16 ही तो है। तो आपका ऑप्शन हो गया C, option C is the right answer. चलो आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। तो ये क्वेश्चन है, इसका आंसर बताइए क्या होगा जल्दी से, इसका आंसर बताइए क्या होगा। तो देखो ये कह रहा है कि ए प्लस बी का अर्थ क्या है, ए बी का पिता है। चलो यहाँ से करते हैं, ठीक है, यहाँ से करते हैं इस क्वेश्चन को। ये कह रहा है J cross K, J into K, तो जे इंटू के का अर्थ क्या है, जे के की बेटी है। मतलब मैंने लिखा क्या, ये लिख दिया जे के की बेटी है, जे लिख दिया, ये जे हो गया और ये के हो गया, तो जे के की बेटी है, तो ये मैंने माइनस कर दिया, फीमेल है तो। अच्छा अब देखो के प्लस एल, के प्लस एल का मतलब क्या है, के प्लस एल का मतलब है के बी का पिता है। क्या है? के प्लस एल का मतलब के बी का पिता है, तो ये तो ऑलरेडी जे के की बेटी है, तो जो के है वो बी का भी पिता है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, के बी का पिता है मतलब ये जो है ये एल, समझो अब बात को, एल का पिता है, के ये ए बी का पिता है, तो मतलब के एल का पिता है, या इसका मतलब यही तो हुआ के प्लस एल का, के एल का पिता है तो ये जे का भाई हुआ, ठीक है। अब देखो L divide M, L divide M का मतलब क्या है, एल एम का पुत्र है, जो एल है वो एम का पुत्र है, तो एम ये नेगेटिव हो गई, ये पॉजिटिव हो गई, मतलब ये पति पत्नी और ये ये। अब देखते हैं क्या कह रहा है, एम जे से कैसे संबंधित है, एम जो है वो जे से कैसे संबंधित है, ये क्या है एम, एम माता है, ठीक है, जे की, तो ऑप्शन सी बिल्कुल सही हो जाएगा। चलो आगे चलते हैं, अब अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। द नंबर ऑफ ट्रायंगल बताइए कितने हैं, इसमें ट्रायंगल बताइए कितने हैं जल्दी से। तो इसमें काउंट कर लो, वन टू थ्री फोर, इन सबको जोड़ दो, चार और तीन सात, सात और दो नौ, नौ और एक दस, तो number of triangle is ten, option B is the right answer. अच्छा इसका आंसर बताइए जल्दी से क्या होगा, इसका आंसर बताइए जल्दी से क्या होगा। एक दो तीन चार पाँच छः, ये कितने हैं, चार, ठीक है। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह, चार चार के बना लो, ठीक है। ए डबल बी ए, ठीक है, B double A B, okay, और ए डबल बी ए और बी डबल ए बी, ठीक है। तो देखो ए बी और बी ए, देखो कौन सा ऑप्शन है, option D is the right answer, ठीक है। देखो इस तरह से बनना है, चार चार के देखो ए डबल बी ए ये बन गया, बी डबल ए बी ये बन गया, ए डबल बी ए फिर रिपीट हो गया, बी डबल ए बी, इस तरह से बनना है, ठीक है। तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा आपका। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है। तो किसी निश्चित कूट भाषा में इसको कैसे लिखा जाता है, ऐसे, ठीक है। तो क्या कह रहा है, उसी कूट भाषा में एक्सीडेंट को क्या लिखा जाएगा, चलो देखते हैं क्या कर रहा है। पहले इसमें देखो इसने क्या किया क्या है, पहले क्या देखो इसने किया क्या है इसमें, तो ये देख लो पहले। देखो ओ कितने पर आता है, पंद्रह, और पंद्रह से ये क्या हो गया सोलह, प्लस एक किया है, क्या किया है, प्लस, प्लस एक किया है, ठीक है। अब देखो ये आता है सोलह पर, ये कितने पर आता है, सोलह पर पी, और जो ये है चौदह पर, मतलब इसने माइनस दो किया है, कितना किया है, माइनस दो, ठीक है। इसी तरह ई पाँच पर आता है और आपका एफ छः पर आता है, प्लस एक किया है तीसरे वाले में, प्लस एक किया है। अच्छा, अगले वाले में से आर अठारह पर आता है और जो पी है वो सोलह पर आता है, माइनस दो किया है। अब सही में आ रहा है कुछ, प्लस एक माइनस दो प्लस एक माइनस दो, तो इसी तरह इसमें से घटा दो, प्लस एक कर दो ए में तो बी आएगा, माइनस दो करोगे तो ए आएगा, सी में प्लस एक करोगे तो कितना आएगा, डी आएगा, और माइनस दो करोगे तो कितना आएगा, आई में से माइनस दो करोगे जी, बी ए डी जी, देखो सब में सेम है क्या, सब सेम है अभी, ठीक है। तो दो घटाया, अब प्लस एक कर देंगे डी ई हो गया, माइनस दो कर देंगे सी हो गया, प्लस एक कर देंगे एन ओ हो गया, और टी माइनस दो कर देंगे आर हो गया। B A D G E C O R, E C O R, B A D G E C O R, B A D G E C O R, option D आपका बिल्कुल सही है, ठीक है। अब आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। अगला क्वेश्चन देखते हैं कौन सा है। तो ये क्वेश्चन दिया है आपका स्क्रीन पर, इसका आंसर बताइए क्या होगा। ये पूछ रहा है मिरर इमेज, क्या पूछ रहा है, मिरर इमेज पूछ रहा है। भाई ये दर्पण रखा है, ये रखा है दर्पण, अब इसकी बताओ मिरर इमेज क्या होगी। तो देखो इसी तरह का बनेगा ये, अब समझो ये इस कोने में है तो ये इस कोने में बनेगा, ये नज़दीक वाली चीज़ नज़दीक और जो दूर वाली है वो दूर पहुंच जाती है, ठीक है। ये बीच में है तो यहाँ पे करीब, ठीक है। तो इस तरह से, इस तरह से, ठीक है, ये बीच वाला पार्ट रंगा हुआ, इस तरह से देखो कौन सा ऑप्शन है। तो ये देखो इस कोने में है, ठीक है, ये वाला सही है, ये बिल्कुल इसी कोने में है, किस कोने में, इसी कोने में, और ये तो दोनों वही नहीं। चलो आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये कह रहा है कि जो पहले का संबंध दूसरे से उसी तरह बताइए, तीसरे का संबंध किससे है। देखो इसमें क्या है, इसने क्या किया है, ए बी, ए बी का सी, तो देखो ए कितने पर आता है, एक पर, और बी कितने पर आता है, दो पर, इन दोनों को जोड़ दिया तो कितना बन गया, तीन, तो तीन पर क्या आता है, सी, ए बी और ये बन गया सी। इसी तरह इसको एच, एच कितने पर आता है, आठ पर, और जे कितने पर आता है, दस पर, तो दस और आठ कितना हो गया, अठारह, तो अठारह पे क्या आता है, आर, क्या आता है, आर। तो ऑप्शन आपका ए सही है, ठीक है, सही में आया। आगे चलते हैं, आगे देखते हैं क्या कह रहा है, ये क्या कह रहा है, तो देखो ये क्या कह रहा है, थ्री और ये इस मतलब इसको इस तरह से कूटबद्ध किया गया है। तो देखो सी को इसने क्या लिखा है तीन, और आई को क्या लिखा है नौ, आई को क्या लिखा है नौ। ये बीच में दो और एक तीन, इन दोनों का ऐड करके सी बना दिया है, तो ये बारह, ये मतलब इन दोनों को जोड़ दिया है दो और एक तीन, तो इस तरह से है, ये सी हो गया, ये सी हो गया, ये आई हो गया। इसी तरह से ये आगे वाला लिखा है इसने, तो इसी तरह से हम लास्ट वाला लिख देंगे, ये वाला। देखो छः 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 पर क्या आता है, एफ आता है, और आठ पर क्या आता है, आठ पर एच आता है। अब इन दोनों को बीच वालों को जोड़ दूंगा, सात और आठ पंद्रह, पंद्रह पर क्या आता है, ओ आता है, एफ ओ एच ऑप्शन होना चाहिए आपका, F O H B option बिल्कुल सही आंसर है। आगे चलें अब, ठीक है, तो आगे चलते हैं, चलो आगे इस क्वेश्चन को बताइए भाई क्या होगा इसका आंसर, इसका आंसर बताइए जल्दी से क्या होगा। देखो थोड़ा जल्दी जल्दी कराऊंगा, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन है, ठीक है, बस प्रैक्टिस करनी है तुम्हें और कुछ नहीं, ये प्रैक्टिस के लिए लाया हूँ मैं, एक तरह से रिवीजन है, ठीक है, क्या है, एक तरह से रिवीजन है, तो इसको करते हैं। ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है यहाँ पर क्या आएगा बताइए, यहाँ पर क्या आएगा। तो देखो ये कितना हो गया उन्नीस और दस कितना हो गया, ये हो गया बत्तीस टोटल, उन्नीस दस उनतीस और तीन कितना हो गया बत्तीस। बत्तीस में अगर मैं चार का भाग दे दूँ, बत्तीस में अगर चार का भाग दे दूँ ये कितना हो गया थर्टी टू। बत्तीस में अगर चार का भाग दे दूँ क्या आएगा आठ। इसी तरह इकहत्तर प्लस नौ कितना होता है एट्टी, और एट्टी में मैं चार का दस का भाग दे दूँ तो कितना आएगा आठ। और इसी तरह एक सौ अट्ठाईस प्लस बत्तीस कितना होगा आपका एक सौ साठ, एक सौ साठ, एक सौ साठ में कितने का भाग दे दूँ कि आठ आए, ये आठ आए, कितने का भाग दे दूँ कि आठ आए, तो देते हैं। तो अगर मैं बीस का भाग देता हूँ तो कितना आ जाएगा आठ, तो यहाँ कितना होगा बीस, बीस अट्ठे एक सौ कितना होगा एक सौ साठ, ठीक है, आठ दूनी सोलह। तो ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही है। क्वेश्चन सही में आया कि नहीं आया? ऊपर वालों को जोड़ लिया है और जोड़ के जो बन रहा है बत्तीस, उसमें मैंने नीचे वाली संख्या का भाग दे दिया है, तो क्या मिल रहा है मुझे आठ, ये कॉमन टर्म है आठ, यही यहाँ मिलना चाहिए। तो इसको जोड़ दिया, ये हो गया एक सौ साठ। अब मैं कौन सी संख्या से भाग दूँ, क्या छब्बीस से भाग दूंगा तो आठ मिलेगा? नहीं मिलेगा। बारह से दूंगा तो नहीं मिलेगा, तो मैं बीस से अगर दूंगा तब मुझे आठ मिलेगा। तो option D is the right answer. आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। ये पूछ रहा है कि इन चारों में से कोई एक अलग है, उसी को बताना है आपको। वन सेवेंटी, एक सौ सत्तर, ये कुछ सही में आ रहा है? देखो गौर से देखो, ये क्या दिख रहा है, ये तुम्हें दिख रहा है कि ये एक सौ पच्चीस होता है क्या, पाँच का क्यूब, ठीक है, एक सौ पच्चीस होता है। इसने क्या किया है, इसने दो सौ पच्चीस, ये पाँच का क्यूब, सॉरी मैं क्या बोल गया, इसमें क्या है दो सौ पच्चीस है, ये दो सौ पच्चीस, ठीक है। ये पंद्रह का वर्ग होता है, क्या होता है पंद्रह का वर्ग, और इसमें इसने कितना ऐड कर दिया एक। इसी तरह एक सौ बाईस, तो यहाँ पे कितना होता है एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस क्या होता है ये ग्यारह का वर्ग होता है, ग्यारह का वर्ग होता है, और इसमें इसने कितना ऐड कर दिया एक ऐड कर दिया। इसी तरह वन सेवेंटी, इसमें क्या होता है ये वन सिक्सटी नाइन होता है, एक सौ उनहत्तर, तेरह का वर्ग, इसमें इसने कितना ऐड कर दिया एक ऐड कर दिया, तो बन गया एक सौ सत्तर। तो ये तीनों बिल्कुल सेम है कि नहीं है, देखो ये तीनों बिल्कुल सेम है कि नहीं, और ये बिल्कुल अलग है। दो सौ छप्पन सोलह का वर्ग होता है, इसमें ना कुछ ऐड हुआ है ना कुछ घटाया गया है। तो यही बिल्कुल ऑप्शन सी आपका बिल्कुल राइट आंसर है। आगे चलें, चलो इसका क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए क्या कह रहा है ये। ये कह रहा है कि इस तरह से इसको फोल्ड किया है, ये जो क्लास है आपकी, इसकी जो pdf है, इसकी जो pdf है वो कहाँ पर मिलेगी, वो आपको टेलीग्राम पर मिलेगी। जितने भी pdf मैं टेलीग्राम पर डाल देता हूँ। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैं इस डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, और उस, उसको अगर सर्च करके देखना चाहते हो तो N S K classes, N S K classes के नाम से सर्च करोगे तो सर्च हो जाएगा, ठीक है। तो चलो आप स्टार्ट करते हैं इस क्वेश्चन को, बताइए इसका आंसर क्या होगा। देखो ये इस तरह से है, ठीक है। जब मैं इसको यहाँ पे लाऊंगा तो ये वाला जो गोला है वो यहाँ पहुँच जाएगा, और ये इस तरह का है, ये ऐसे हो जाएगा, ऐसे कुछ समय में आ रहा है, ऐसे हो जाएगा, ठीक है। और ये वाला पार्ट ऐसे हो जाएगा। तो इस तरह से सही में आ रहा होगा कि ये तो ऐसे होंगे चारों, ठीक है, चारों ऐसे होंगे, और, और क्या होगा, और ये चारों ऐसे होंगे, ये गोले यहाँ पर होंगे दो, और ये वाला पार्ट ये, ये चारों साइड में होंगे, एक यहाँ भी होगा, एक यहाँ भी होगा। अब इस तरह का ऑप्शन देखो, देखो मुझे सिर्फ एक ही ऑप्शन दिखाई दे रहा है, ये तो है नहीं, इसमें एक ही ये गोला है यहाँ पे, ये भी नहीं है, और ये इधर की साइड में है, जबकि ये कहाँ होने चाहिए, इधर की साइड, यहाँ, यहाँ होने चाहिए। तो यहाँ सिर्फ यही ऑप्शन है, option C is the right answer. आगे चलें, चलो आगे बताइए इसका आंसर क्या होगा। चलो इसका आंसर बताइए क्या होगा।
तो देखो इसका आंसर क्या होगा, इसमें क्या करना है आपको, ये कह रहा है कि कौन से दो चिन्ह मैं बदल दूं तो मुझे ये जो इक्वेशन है वो बराबर मिल जाए, सेटिस्फाई कर जाए। समझ में आ रहा है? तो देखो इसमें क्या है कि मैं एक बात बता रहा हूँ, ऐसे चिन्हों को पलटा करो, ऐसे चिन्हों को एक दूसरे से बदला करो जिसमें भाग पूरी तरह चला जाए। अब जैसे ये है बी ऑप्शन है, प्लस और डिवाइड, अगर मैं यहाँ पर प्लस की जगह डिवाइड करता हूँ और यहाँ प्लस करता हूँ तो नौ अठारह और नौ कितना हो जाएगा, twenty seven, twenty seven by nine, तो कितना हो गया थ्री, और इधर कितना बचा, इधर बचा आपका इंटू एट, इंटू एट, तो कितना हो गया आठ तीन चौबीस। Option B is the right answer. अब आगे चलें तो अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। तो ये आपका अगला क्वेश्चन रहा, इसका आंसर बताइए जल्दी से क्या होगा। तो इसका आंसर बताइए जल्दी से क्या होगा इसका आंसर। तो देखो इसमें इसने क्या किया है, इसमें इसने ये किया है छः गुणा पाँच, छः गुणा पाँच पहिया कितना हो गया तीस हो गया, और तीस में से कितना घटा दिया, चार घटा दिया, तो कितना बचा छब्बीस बचा। अच्छा ये कितना हो गया छः सत्ते बयालीस, फोर्टी टू, और माइनस पाँच घटा दिया तो कितना बचा थर्टी सेवन बचा। अब आगे देखें इसको, तो इसने इसमें क्या किया है, आठ चौक कितना हो गया बत्तीस हो गया, और बत्तीस में से कितना घटा दिया दस घटा दिया, तो क्या बचा बाईस बचा। कितना बचा बाईस बचा। तो यही आपका राइट आंसर है ट्वेंटी टू। चलो आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। ऑप्शन डी सही हो जाएगा आपका, ठीक है। अब इस क्वेश्चन का आंसर बताइए जल्दी से, इसका आंसर क्या होगा। ये कह रहा है कि ये आकृति कौन सी आकृति में समाई हुई है, जल्दी से बताइए इसका आंसर। सिंपल है, इस तरह की आकृति है ये, देखो कौन सी आकृति में समाई हुई है। तो देखते हैं कौन सी आकृति में समाई हुई है भाई, ये इसमें तो है नहीं, ठीक है। और आपकी ये वाली है, ये यूँ और यूँ, ठीक है, और इसमें तो है नहीं, ठीक है, इसमें भी नहीं है और इसमें भी नहीं, तो आपका ऑप्शन हो जाएगा बी, आपका ऑप्शन बी बिल्कुल राइट आंसर है। अब आगे चले, आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन बताइए। चलो इसका आंसर बताओ, इसका आंसर क्या होगा।
इसका आंसर बताइए जल्दी से क्या होगा। देखो ये क्या कह रहा है, तेरह और सत्रह सही में आ रहा होगा, अभाज्य संख्या है, क्या है, अभाज्य संख्या है तेरह। जस्ट तेरह के जो अगली संख्या है अभाज्य वो सत्रह है, तो सही में आ रहा है जो तेरह, तेरह के आगे वाली अभाज्य संख्या लिखा है इसने। ऐसे ही मैं तिहत्तर, तिहत्तर भी अभाज्य संख्या है, इसके जस्ट आगे वाली अभाज्य संख्या लिखूंगा, तो जिसके जस्ट आगे वाली अभाज्य संख्या क्या हो जाएगी, seventy nine, seventy nine. Option D is the right answer. आगे चलें तो इस क्वेश्चन को बताइए जल्दी से क्या होगा, जो प्रश्नवाचक चिन्ह है वहाँ पर क्या आएगा बताइए, बहुत सिंपल है। चलो इसको करते हैं। सात और पाँच कितना होता है, बारह, सात और चार ग्यारह, कितना बचा यहाँ पे चार, चार का डिफरेंस है। आगे चलते हैं, ग्यारह और तेरह, तो यहाँ पे कितने का डिफरेंस है, ये आपका तीन दो का डिफरेंस है। और यहाँ पे तेरह और चार, चार का डिफरेंस है, यहाँ पे दो का डिफरेंस है, यहाँ पे चार का डिफरेंस है भाई, यहाँ पे दो का डिफरेंस है, तो अगला चार का डिफरेंस होगा। सही में आ गया नहीं, क्या कर दिया मैंने इसमें, उन्नीस सौ चार तेईस हो गया, और तेईस और ये ट्वेंटी नाइन उनतीस है, कितना है उनतीस। क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, उस संख्या का चयन करें जो निम्नलिखित श्रेणी में अगले स्थान पर आएगी। ठीक है, तो क्या किया इसने, हाँ इसमें कुछ नहीं है, बस ध्यान नहीं दिया। देखो सात ग्यारह तेरह सत्रह उन्नीस तेईस उनतीस थर्टी वन, सही में आ गया। ये क्या है, ये अभाज्य संख्या है। क्या है, अभाज्य संख्या है, हम उसमें वो लगा रहे हैं। ठीक है, क्या होगा इसका आंसर, थर्टी वन। आगे चलते हैं, ये अभाज्य संख्या है। चलो इसका आंसर बताओ जल्दी से, क्या होगा इसका आंसर। उस अक्षर का चयन करें जो निम्नलिखित श्रृंखला में अगले स्थान पर आएगा। तो बताइए इसका आंसर क्या होगा। ये क्या किया इसने, एल एम एन, देखो इसने कितना ऐड कर दिया इसमें, एल में कितना ऐड किया है, बारह तेरह, ठीक है, और तेरह में से कितना गया, माइनस दो, प्लस एक माइनस दो। अच्छा इसने क्या किया है फिर, इसने किया है ग्यारह और तीन, प्लस तीन किया है और फिर इसने क्या किया है, माइनस कितना किया है, एन चौदह और ये माइनस चार किया है। फिर इसने क्या किया है, इसने किया है जे और ओ प्लस पाँच किया है, प्लस पाँच, तो माइनस छः करूँ, ये plus one plus three plus five, ये माइनस दो माइनस चार माइनस छः। देखते हैं ओ में से पंद्रह में से छः गया तो कितना बचा, आई बचा, क्या बचा, आई। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही आंसर है। देखो इसको एक तरीके से और कर सकते हो, ठीक है, ये कुछ करने का झंझट नहीं रहेगा। देखो अगर जे और के और एल अगर यहाँ से देखोगे तो एक एक बढ़ रहा है, plus one plus one, J K L, तो यहाँ तो आई होना चाहिए ना, आई जे के एल, यहाँ भी तो plus one I J K L. अब इसमें उल्टा देख लो, एम एन ओ, अगर अगला पद आएगा यहाँ पे तो पी आएगा, ओ पी, इस तरह से भी कर सकते हो, ठीक है। अब आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। इन चारों में से तीन सेम है, एक अलग है, जल्दी से बताइए क्या है। शिमला, गंगटोक, देहरादून, लद्दाख बिल्कुल अलग है, ठीक है, लद्दाख क्या है, बिल्कुल अलग है। अगला देखो ये क्या कह रहा है कि कौन सा पद नहीं है, ठीक है, उस श्रेणी में, ये जो श्रेणी है इसमें एक पद गलत है, तो उस गलत पद को आपको बताना है कौन सा है। तो देखो ये क्या किया इसने, पी क्यू और जे के एन ओ और एल एम, ठीक है, एन ओ, ठीक है। अब इसमें देखते हैं क्या है, देखो यही यही गलत है, ठीक है। क्यू से क्या हो रहा है, क्यू से क्या बन रहा है यहाँ पे, जे बन रहा है, मतलब कितना घट रहा है, माइनस सात, और जे से फिर क्या हो रहा है, प्लस पाँच, और फिर कितना घट रहा है ये, माइनस तीन, और फिर कितना जुड़ेगा, प्लस कुछ होगा, ठीक है, तो प्लस पाँच। अगला पद देखते हैं इसमें क्या हो रहा है, तो मतलब ये माइनस सात और माइनस तीन, ठीक है, सात में से चार गया तीन, तो देखो इसमें जो गलत पद है वो यही है, सही में आ रहा है एन। देखो कैसे, ये हो गया आपका पी क्यू, ठीक है, उल्टा एक घट रहा है इन दोनों में, अगर इन दोनों की बात करूँ तो एक घट रहा है, और इन दोनों में बात करूँ तो एक बढ़ रहा है, जे से के हो रहा है, ठीक है। इस तरह से देखो ओ एन तो एक घट रहा है माइनस, ठीक है, इस तरह से देखते जाओ, एल एम एक प्लस हो रहा है, तो अगले वाले माइनस होगा ना, एन ओ ये प्लस हो रहा है, एन चौदह पर ओ पंद्रह पर, जबकि यहाँ एक माइनस होना चाहिए, ठीक है, इस तरह से, तो ये पद गलत है। अगला चलते हैं, अगला देखते हैं कौन सा है क्वेश्चन। इस तरह का क्वेश्चन है भाई, ये क्या कह रहा है, जो संख्या तीन अंकित फलक के विपरीत फलक होगी उस संख्या का चयन करें जो संख्या तीन, तीन जो है उसके विपरीत होगी। बताइए इसका आंसर क्या होगा। तीन के विपरीत कौन सी संख्या होगी? तीन के विपरीत कौन सी संख्या होगी? तो इसमें देखो जो तीन पासे दिए हैं, हमें दिखाई दे रहा है कि तीन, पाँच और एक, ठीक है, एक एक इसमें कॉमन है, एक दो। देखो कोई से अगर तुम दो ले लो, ठीक है, कोई से दो ले लो, देखो यहाँ से देखोगे तो एक एक तीन तीन, ठीक है, दो पाँच के विपरीत हो गया, दो पाँच के विपरीत हो गया, ओके, दो पाँच के विपरीत हो गया। और अगर मैं इसको और इसको ले लूँ तो तीन और दो, तीन और दो, एक चार के विपरीत हो गया, एक चार के विपरीत हो गया। तो बचा क्या? बचा तो क्या पूछ रहा है, तीन, तीन और छः ही तो बचा। तो तीन किसके विपरीत होगी? छः के विपरीत होगी, ठीक है। चलो आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। तो इस श्रृंखला में बताइए ये अगला यहाँ पे क्या आएगा। चलो इसका आंसर बताओ जल्दी से, क्या होगा इसका आंसर। देखो पहले ये क्या है, ये क्षैतिज है और ये ऊर्ध्वाधर है, ये ऊर्ध्वाधर है, ये क्षैतिज है, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल। इसमें देखते हैं तो ये एक ही, एक ही है ये, ठीक है। इस तरह की जो वर्टिकल लाइन है वो एक है और जो हॉरिजॉन्टल है उसमें एक लाइन हर बार बढ़ती जा रही है, ये बढ़ गई यहाँ पे और ये तीन हो गई, ओके। अब जो दूसरा है उसमें दो हॉरिजॉन्टल हैं, दो वर्टिकल हैं। अब इसमें भी क्या है, एक बढ़ती जा रही है, यहाँ पे एक है, फिर दो हो गई, फिर तीन हो गई, ओके। इसी तरह अगला होगा, इसमें क्या है, जो हॉरिजॉन्टल है वो तीन लाइन है और एक बढ़ती जा रही है, तीन लाइन है और एक बढ़ती जा रही है। तो यहाँ पे एक थी, यहाँ पे दो हो जाएँगी और यहाँ पे कितनी हो जाएँगी, तीन हो जाएँगी। तो इस तरह का ऑप्शन देखो कौन सा है, तो तीन हॉरिजॉन्टल और तीन वर्टिकल, ठीक है, तो ऑप्शन सी बिल्कुल सही है। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसका आंसर बताइए क्या होगा जल्दी से।
देखो इसमें इसने कितना ऐड किया है, आठ, अभी तो दस बना है, और दस में कितना ऐड किया है, सोलह, और तो अगला कितना ऐड होगा। अगर मैं इसमें कितना ऐड कर दूं, सो इसमें छब्बीस में अगर मैं आठ दूनी सोलह, आठ तीन चौबीस, अगर मैं चौबीस ऐड करूं, कितना ऐड करूं, अगर मैं चौबीस ऐड कर दूं तो छब्बीस और चौबीस कितना हो जाएगा, पचास, और पचास में फिर बत्तीस ऐड कर दूं तो कितना हो जाएगा, बयासी। ठीक है, तो ऑप्शन आपका चौबीस होना चाहिए, कितना मतलब पचास होना चाहिए। ठीक है, चौबीस ऐड होगा तो पचास में टर्म बनेगा। ठीक है, पचास। ठीक है, अब देखो कैसे, देखो इसने क्या किया है, आठ, आठ दूनी सोलह, ठीक है, आठ तीन चौबीस और आठ चौक बत्तीस, तो हर एक में कितना ऐड करता जा रहा है, इसमें आठ, इसमें आठ और इसमें आठ। ठीक है, इन दोनों में इस तरह से ऐड कर रहा है। कुछ सही में आया कि नहीं आया? नहीं आया तो दोबारा देखो। देखो पहले कितना है, आठ, फिर सोलह, फिर चौबीस, फिर बत्तीस, और फिर इसमें से इसमें घटाएंगे आठ बचेगा, इसमें से इसमें आठ, इसमें से इसमें आठ, इस तरह से ये बनता जा रहा है। ठीक है, श्रेणी इस तरह से बन रही है। ये दो में जब मैं आठ ऐड करूँगा तो दस होगा, दस में सोलह ऐड करूँगा तो छब्बीस होगा, छब्बीस में चौबीस ऐड करूँगा तो पचास होगा, पचास में बत्तीस प्लस ऐड करूँगा तो कितना हो जाएगा, बयासी। चलो अगला क्वेश्चन देखो, ये क्या कह रहा है, पाँच वर्ष पहले, पाँच वर्ष पहले क्या कह रहा है, पाँच वर्ष पहले आरव की माँ की आयु आरव की आयु की तीन गुनी है। तो देखो ये मैंने लिख दिया आरव और ये लिख दी आरव की माँ, तो मदर। ठीक है, क्या कह रहा है, पाँच वर्ष पहले की बात है कि आरव की माँ की आयु आरव की आयु की तीन गुनी थी, तो आरव की माँ की आयु तीन और आरव की आयु एक। ठीक है, पाँच वर्ष बाद उसकी, मान लो प्रेजेंट ये रहा, पाँच का डिफरेंस इधर और पाँच का डिफरेंस इधर, तो अब क्या कह रहा है, पाँच वर्ष बाद उसकी आयु आरव की आयु की दो गुनी हो जाएगी। मतलब क्या कह रहा है, पाँच वर्ष बाद आरव, पाँच वर्ष बाद उसकी आयु आरव की आयु को दो गुनी हो जाएगी, की दो गुनी हो जाएगी। ठीक है, तो ये टू नहीं वन और ये टू। ठीक है, अब क्या कह रहा है, आरव की वर्तमान आयु कितनी है, वर्तमान ये प्रेजेंट ये वाली लाइन पूछ रहा है। ठीक है, ये क्या कह रहा है कि यहाँ से पाँच वर्ष पहले, ये पाँच लिख दिया, पाँच वर्ष पहले एक अनुपात तीन था इनकी आयु में अनुपात, और पाँच वर्ष बाद एक अनुपात दो है। तो पूछ रहा है ये प्रेजेंट वाली क्या होगी। तो देखो इन दोनों को निकाल लो, उसमें से निकाल लेंगे हम। ठीक है, अब देखो इसमें क्या करना है हमें, हमें देखो कॉमन रेशियो करना है, ठीक है। तो इसमें क्या है, कॉमन डिफरेंस करना है। ये क्या है, तीन में से एक गया, यहाँ पे क्या बचा दो, तीन में से एक गया दो बचा, और इधर दो में से एक गया एक बचा। इसका ऊपर वाले मल्टीप्लाई और इस दो का नीचे वाले मल्टीप्लाई, ठीक है, बस हो गया सवाल। तो दो का नीचे वाले मल्टीप्लाई करूँगा तो क्या बनेगा, ये बनेगा, यहाँ पे लिखता हूँ मैं, ठीक है, दो बनेगा और ये चार बनेगा, और ऊपर वाला कितना बनेगा, ऊपर वाला बनेगा एक और तीन, पहले जो था वही रहेगा। अब देखो क्या कह रहा है, अब इनका ये नया अनुपात है, क्या है, नया अनुपात है इनकी आयु में। इन दोनों के बीच जो आयु का डिफरेंस है वो कितना है, मतलब दोनों के बीच नहीं, वर्षों का अंतर, जो वर्षों का अंतर है, पाँच वर्ष पहले, ये तो पाँच वर्ष पहले की बात हो गई, ये पाँच वर्ष बाद की बात हो गई, टोटल वर्ष कितने हो गए दस। तो यहाँ से देखेंगे रेशियो में कितना अंतर है, चार में से एक गया एक, एक वर्ष की वैल्यू कितनी दी है दस। एक्चुअल में एक रेशियो की वैल्यू कितनी दी है, दस वर्ष दी है। एक्चुअल में जो वैल्यू दी है वो दस है और रेशियो में एक है, तो एक रेशियो की वैल्यू दस, ठीक है। अब हम निकाल लेंगे। अब ये पूछ क्या रहा है, आरव की वर्तमान आयु, तो आरव की वर्तमान आयु एक है, इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे, किसमें, इस वाली में, इसमें नहीं इसमें, तो दस, दस का मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो गया दस दूनी बीस और ये हो गया दस चौक चालीस। तो इनकी आयु की बात करी जाए तो आरव की इस टाइम पे बीस आयु है और अगर उसकी माँ की बात की जाए तो उसकी आयु चालीस है। तो यहाँ से ऑप्शन आपका डी बिल्कुल सही है। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। तो सिंपल है, बताइए ऊर्जा, ऊर्जा, ऊर्जा का मात्रक क्या होता है, जूल, ठीक है। और शक्ति का मात्रक क्या होता है, शक्ति का मात्रक होता है वॉट. ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। आगे चलें तो आगे बताइए इसका आंसर क्या होगा, जल्दी से बताओ इसका आंसर क्या होगा। देखो, जिस प्रकार विद्यार्थी का संबंध कक्षा से है उसी प्रकार खिलाड़ी का संबंध किससे होगा। तो विद्यार्थी कक्षा में जाता है, ठीक है, पढ़ने के लिए, और खिलाड़ी स्टेडियम में जाएगा खेलने के लिए, तो ऑप्शन बी बिल्कुल सही हो जाएगा। अब देखो मैं थोड़ा जल्दी जल्दी कराऊंगा क्वेश्चन, ठीक है। तो कलम का संबंध लेखन सामग्री से है, उसी प्रकार कुर्सी का संबंध किससे हो जाएगा, फर्नीचर से। Option B is the right answer. जिस प्रकार पुस्तकालयाध्यक्ष का संबंध पुस्तकों से है उसी प्रकार बैंकर्स का संबंध किससे है, धन से। पुस्तकालयाध्यक्ष जो पुस्तकालय का अध्यक्ष होता है वो क्या करता है, पुस्तकों का लेन देन, ठीक है, इधर उधर देखा देखना।
और बैंकर्स जो बैंक में रहते हैं वो क्या करते हैं? जो धन का लेन देन करते हैं और धन की देखरेख करते हैं। तो ऑप्शन डी बिल्कुल सही है। जिस प्रकार घर का संबंध किससे? आश्रय से। घर में हमें क्या मिलता है? आश्रय मिलता है। तो स्कूल में क्या मिलेगा? स्कूल में शिक्षा मिलेगी। ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। जिस प्रकार पढ़ाना, पढ़ाना का संबंध है विद्या से। जिस प्रकार विद्या को मतलब पढ़ाने के बाद हमें विद्या मिलती है, उपचार के बाद क्या मिलता है? उपचार के बाद दवा मिलती है, ठीक है, उपचार के बाद दवा दी जाती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है विरोधी। विरोधी का संबंध शत्रु से जिस प्रकार है उसी तरह विपत्ति का संबंध किससे है? देखो विरोधी या फिर शत्रु बात एक ही है, तो इसका मतलब ये दोनों क्या है? ये एक दूसरे के सिनोनियम्स हैं, ठीक है, एक दूसरे के ये सिनोनियम्स हैं। उसी तरह विपत्ति, विपत्ति का सिनोनियम्स मित्र, प्रेम, गतिशील नहीं होगा, कठिनाई होगा। Option B is the right answer. चलो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट। अब क्वेश्चन कितने हैं ये कुछ पता नहीं है, पर हैं बहुत सारे क्वेश्चन, ठीक है। तो जितने भी क्वेश्चन हैं जल्दी से कीजिए, आंसर दीजिए और देखिए आपकी स्पीड कितनी है। और लास्ट में जाके सबको बताना पड़ेगा कि तुम्हारे आंसर कितने गलत गए, ठीक है, कितने आंसर गलत गए। चलो ये क्या कह रहा है, पूर्वानुमान। पूर्वानुमान भविष्य, भविष्य का क्या लगाते हैं हम? पूर्वानुमान। खेद किसका करते हैं? खेद करते हैं भूतकाल का। जो भूतकाल में घटना हो जाती है उनका हम क्या होता है, उनका खेद होता है। और पूर्वानुमान पहले ही हम अनुमान लगा लेते हैं किस चीज़ का, भविष्य में होने वाली घटनाओं का। आगे देखो, उल्लू क्या करता है? उल्लू चीखना। उल्लू जब चिल्लाता है उसको क्या बोला जाता है? चीखना। तो मुर्गी जब चिल्लाएगी उसको कुड़कुड़ाना, कुड़कुड़ाना। ऑप्शन बी। आगे चलो अगला क्वेश्चन देखो, तो इसका आंसर बताओ जल्दी से क्या होगा, इसका आंसर बताइए, इसका आंसर क्या होगा। चित्र को हम क्या करते हैं, देखते हैं, तो पुस्तक को क्या करेंगे, पढ़ेंगे। पुस्तक को क्या करेंगे, पढ़ेंगे। ऑप्शन सी। अच्छा अगला क्वेश्चन है गोला वृत्त। तो देखो घन को क्या होगा, जैसे गोला होता है, गेंद होती है ना गेंद। अब गेंद की जब हम एक टू डी इमेज बनाएंगे तो क्या गोला बने, ये वृत्त बनेगा। उसी तरह जो घन है, घन की जब मैं टू डी इमेज बनाऊंगा तो क्या बनेगा, वर्ग बनेगा, ठीक है, क्या बनेगा, वर्ग। तो ये गोला वृत्त, तो घन क्या हो जाएगा, वर्ग।
चलो क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, गोल फुटबॉल में किया जाता है तो बास्केटबॉल में क्या किया जाता है? मतलब जो फुटबॉल है, फुटबॉल में क्या किया जाता है? गोल किया जाता है। तो बास्केट किसमें होती है? बास्केटबॉल में होती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या है, ये क्या कह रहा है, निर्भीक शर्मीला, निर्भीक शर्मीला, तो ये क्या है, एक दूसरे के जस्ट अपोजिट हैं, जस्ट अपोजिट है मतलब विलोम शब्द हैं एक दूसरे के, ठीक है। क्या है, जस्ट अपोजिट। तो उसी तरह देखिए, ठोस भारी होगा क्या? नहीं। पुरुष शिशु नहीं, मोटा कमजोर, ये हो जाएगा आपका C, option C is the right answer. ये क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 91, डॉक्टर स्टेथोस्कोप, ठीक है, डॉक्टर किससे काम करता है? अपने स्टेथोस्कोप से। तो मैकेनिक क्या करेगा? अपने औजार से काम करेगा। मैकेनिक के पास क्या होंगे? औजार होंगे। डॉक्टर के पास स्टेथोस्कोप मिलेगा, तो मैकेनिक के पास औजार मिलेगा, ठीक है। आगे देखो अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, जिस प्रकार न्यूज़पेपर का संबंध एडिटर से है उसी प्रकार प्ले का संबंध किससे होगा? तो देखो न्यूज़पेपर का संबंध एडिटर से, एडिटर क्या करता है? पूरी देख रेख, ठीक है। उसी तरह जो प्ले है वो क्या होता है? वो डायरेक्टर होता है। इसका संबंध किससे होता है? डायरेक्टर से। ऑप्शन डी बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि बताइए इसका संबंध पहले का उससे है तो तीसरे का किससे होगा? तो देखो इसमें क्या किया गया है, सी, अच्छा ये किया है उल्टा, C X E V H S और टी जी टी, ठीक है, इस तरह से उल्टा किया गया है इनका जस्ट। तो इसी तरह इसको उल्टा कर दिया गया है। तो देखो इसका क्या होगा, एल का, एल का ओ हो गया, ठीक है, और आपका एन का एम हो गया, ओ एम, ये तो हट गया, और आपका पी का क्या हो गया, पी कितने पर आता है, सोलह पर, पी कितने पर आता है, सोलह पर, छब्बीस माइनस सोलह दस, दस और एक ग्यारह, तो क्या हो गया के प्लस वन, क्या हो गया के हो गया। तो लास्ट में क्या आना चाहिए, के, ओ और क्यू का क्या हो गया जे, तो O M J K, O M J K कौन सा है answer, O M J K, option B बिल्कुल सही आंसर है। आगे चलो अगला क्वेश्चन बताओ इसका आंसर क्या होगा। स्ट्रेन को ट्रेन लिखा जाता है तो स्टेबल को क्या लिखा जाएगा, table, T A B L E, T A B L E, option one is the right answer, T A B L E. आगे चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। सी जी, सी जी को क्या लिखा है, ई आई, मतलब सी क्या है तीन और ई पाँच पर प्लस दो किया है, इसमें प्लस दो किया है, और जी सात पर और ये नौ पर प्लस दो किया है। इसी तरह हम इसमें कर देंगे प्लस दो, प्लस दो करेंगे तो कितना आएगा एच, और जे में दो करेंगे तो कितना आएगा एल, एच एल। देखो एच एल कौन सा है, ऑप्शन ए है आपका। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है। तो अगला क्वेश्चन ये दिया है, इसका आंसर बताइए जल्दी से क्या होगा। एफ कितने पर आता है, सिक्स, ठीक है, प्लस दो कर दिया इसने, आठ पहुंचा दिया। आई कितने पर आता है, नौ, नौ दो ग्यारह, दो कर दिया। टी कितने पर आता है, टी आता है बीस पर, वी आता है बाईस पर, प्लस दो कर दिया। जे कितने पर आता है, दस पे प्लस दो कर दूंगा, एल हो गया। ओ में प्लस दो कर दूंगा, क्यू हो गया। बी में प्लस दो कर दूंगा, डी हो गया। L Q D, L Q D, option C is the right answer. आगे बताइए अगला क्वेश्चन, इसको बताइए जल्दी से क्या आंसर होगा इसका। तो इसका आंसर बताइए जल्दी से क्या होगा, N A M O, N A M O. तो इसने देखो क्या किया है, इसने एन फोर्टीन और ये फिफ्टीन प्लस एक प्लस दो और प्लस तीन प्लस चार प्लस एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार, इस तरह से इसने जोड़ा है। तो जी सात और एक आठ, आठ पर क्या आएगा एच, ओ, ओ पंद्रह, पंद्रह और दो, पंद्रह और दो सत्रह, क्यू एच क्यू। डी कितने पर आता है, डी आता है आपका चार पर, चार और तीन सात, G H Q G, answer वैसे मिल गया। एस में चार जोड़ेंगे, उन्नीस सौ चार तेईस डब्ल्यू, तो आपका ऑप्शन होना चाहिए ये वाला H Q G W, H Q G W, option A is the right answer. आगे बताइए इसका आंसर क्या है। तो देखो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी ए टी। इसने क्या किया है, प्लस एक प्लस तीन और फिर क्या कर दिया प्लस पाँच, हाँ प्लस वन प्लस तीन प्लस पाँच। इसने क्या किया है, प्लस वन कर दिया, फिर प्लस तीन कर दिया, फिर प्लस पाँच कर दिया। इसी तरह मैं इसमें ऐड कर दूंगा, बी में जब एक ऐड करूंगा तो तीन सी हो गया, आई में तीन ऐड कर दूंगा तो कितना हो गया बारह एल हो गया, और जी में पाँच ऐड कर दूंगा, क्या कर दिया मैंने, आई नौ, नौ और तीन कितना हो गया बारह, और जी सात, सात और पाँच बारह, तो C L L, option A is the right answer. सही में आ रहे हैं क्वेश्चन, ठीक है, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ जल्दी से, सही में आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं।
और आंसर दो जल्दी जल्दी, ठीक है। ये क्लास प्रीमियर चलेगी तो प्रीमियर उसमें क्या होगा, आपका चैट सेक्शन खुला रहता है, जो भी चैट पे लगे होते हैं वो अपने अपने जवाब दो, ठीक है। तो चैट सेक्शन का ऑप्शन है उसमें, ये प्रीमियर चलेगी तो उसमें क्या है, चैट सेक्शन का ऑप्शन रहता है और लाइव की तरह चलती है, बिल्कुल लाइव चल रही है क्या, लेकिन लाइव नहीं होती, समझ रहे हो। उसमें सिर्फ चैट सेक्शन का ऑप्शन मिल जाता है, तो चैट कीजिए उसमें, देखिए आंसर दीजिए जल्दी जल्दी, मैं बोल रहा हूँ उसी टाइप से। और टाइमिंग बढ़ाइए अपनी, जो प्रैक्टिस, जितनी प्रैक्टिस कर लोगे उतना टाइम में फ़ायदा होगा आपका। चलो बताओ इसका आंसर क्या होगा, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट। कुछ सही में आ रहा है क्या किया है, प्लस एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार प्लस वन, क्या करा दिया जी मैंने, नहीं, प्लस दो प्लस तीन प्लस चार, ठीक है। इस तरह इसमें कर दूंगा, प्लस एक एच हो गया, प्लस दो सी हो गया, प्लस तीन बारह एल हो गया, और एन प्लस चार, एन कितने पर चौदह चार अठारह आर हो गया, S C L R, H C L R, H C L R, option D सही है, ठीक है। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। चलो इसका आंसर बताइए, क्वेश्चन नंबर एटीन, बारह बहत्तर आठ, इसका आंसर बताइए। देखो इसने क्या किया है, बारह, ध्यान से देखना, ठीक है, बारह इंटू बारह बाई टू, जो बारह है बारह में ही बारह का आधा का मल्टीप्लाई कर दिया, बारह छः बहत्तर हो गया। इसी तरह ये आठ है तो आठ का आधा चार हो गया, चार का मल्टीप्लाई कर दूंगा, चार उठ बत्तीस, ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। आगे देखो अगला क्वेश्चन, इसका आंसर बताओ, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, इसका आंसर बताइए जल्दी से क्या होगा। नौ का मल्टीप्लाई कर दिया है, चार गुणा नौ छत्तीस हो गया, उसी तरह छः गुणा नौ चौवन हो गया, option B is the right answer. इसका बताइए, बारह इंटू छः हो गया बहत्तर, इसी तरह तेरह इंटू छः हो गया कितना अठहत्तर, तेरह छः अठहत्तर, छत्तीस अठारह सेवेंटी एट। देख रहे हो C H S L, U P P C L technical, अब इसमें देख रहे हो कितना नॉर्मल क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो ज़्यादा टफ नहीं पूछे जाते क्वेश्चन, बस क्वेश्चन का टाइमिंग देखी जाती है तुम्हारी कि टाइम तुम कितना टाइम लगा पाते हो, ठीक है।
अब इसको बताइए इसका आंसर क्या होगा। तीन सौ इक्यासी और ये जीरो, हाँ ठीक है। इसमें क्या किया इसने, इसमें से इसे घटाओ जल्दी से, तो क्या बचा, ये एक में से जीरो गया एक बचा, आठ में से छः गए दो बचे, तीन में से एक गया दो, दो सौ इक्कीस, दो सौ इक्कीस इसमें से घटा दो तो आठ में से एक गया सात बचा, सात में से दो गए पाँच बचे, चार में से दो गए दो सौ सत्तावन आंसर होना चाहिए आपका। Option B is the right answer. आगे चलें, चलो आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। तो इस क्वेश्चन को देखिए, forty two twenty, forty two is the twenty और ये कितना हो गया सिक्सटी फोर, तो ये हो जाएगा। देखो इसने क्या किया है, फोर्टी टू का आधा कितना होता है ट्वेंटी वन, और ट्वेंटी वन में से माइनस वन कर दिया। उसी तरह चौंसठ का आधा बत्तीस हो गया, बत्तीस में से माइनस वन कर दिया, इकतीस आंसर होना चाहिए। ऑप्शन सी बिल्कुल सही है। आगे चलें, अगला क्वेश्चन देखें। चलो इसका बताओ जल्दी से आंसर क्या होगा। तो छः, छः गुणा तीन चार तीन बारह, कुछ नहीं हो रहा है। तो क्या किया इसने, छः का वर्ग किया, तो छः का वर्ग कितना होता है छत्तीस डिवाइड बाई टू। इसी तरह चार का वर्ग करो सोलह हो गया, सोलह डिवाइड बाई टू आठ हो गया। Option D is the right answer. सही में आ गया। जो पहली संख्या है इसी का मैं वर्ग करूँगा फिर उसका आधा कर दूंगा, ये वर्ग किया फिर आधा कर दिया, और ये चार है, चार का वर्ग किया फिर आधा कर दिया, अगला टर्म मिल गया आठ। ठीक है, अगला क्वेश्चन बताइए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव क्या कह रहा है, twenty five sixty four thirty six. देखो पाँच, ये है पाँच का वर्ग और फिर कितना है, फिर है आठ का वर्ग, मतलब इसने तीन ऐड किया है, इसमें तीन प्लस करके वर्ग किया अगला। तो ये कितने का वर्ग है, छः का वर्ग, तो मैं इसमें तीन ऐड करूँगा, छः में नौ, नौ का वर्ग कितना होता है eighty one is the right answer, option C. चलो ठीक है, आगे चलें आप, आगे बताओ इसका क्वेश्चन का आंसर बताइए जल्दी से क्या होगा। तो देखो ये क्या है, पाँच पाँच का सौ किया इसने, मतलब पाँच धाम पचास, मतलब पाँच का दो गुना किया इसने, फिर उसका क्या कर दिया, पाँच दूनी दस हो गया, दस का वर्ग कर दिया, कितना हो गया सौ, सही में आ गया। उसी तरह मैं सात का करूँगा दो गुना, सात दूनी चौदह, और चौदह का कर दूंगा वर्ग, चौदह का वर्ग कितना होता है one ninety six, okay one ninety six, option B is the right answer. चलो बताओ इस क्वेश्चन का आंसर जल्दी से क्या होगा। ये कह रहा है कि मैं बारह किलोमीटर उत्तर की ओर चलता हूँ, ध्यान देना, मैं बारह किलोमीटर उत्तर की ओर चलता हूँ, ये बारह किलोमीटर चल गया मैं उत्तर की ओर। अब क्या कह रहा है, बाद में दस किलोमीटर पूरब की ओर चलता हूँ, दस किलोमीटर ये चल गया पूरब की ओर, और तत्पश्चात बारह किलोमीटर दक्षिण की ओर चलता हूँ, ये बारह किलोमीटर दक्षिण की ओर चल गया, अब यहाँ पे है। तो क्या कह रहा है, मैं प्रारंभिक स्थल से कितना दूर हूँ, मैं प्रारंभिक स्थल से कितना दूर हूँ, ये वाली डिस्टेंस ये कितना दूर है, दस किलोमीटर दूर है। और पूछे किधर की साइड में है, तो ये इधर की साइड में है, इधर की साइड कौन सी है, पूरब, तो ऑप्शन डी सही है आपका। चलो बताओ इसका आंसर जल्दी से क्या होगा, चलो बताओ इसका आंसर क्या होगा जल्दी से, मैं बताता हूँ क्या है। सोनिया अपने घर से चली और चार किलोमीटर कहाँ गई, पूरब की ओर गई। सोनिया अपने घर से चली और चार किलोमीटर कहाँ गई, पूरब की ओर गई। यहाँ से करता हूँ, ठीक है, ये चार किलोमीटर पूरब की ओर गई। तब वह बाएँ मुड़ी, बाएँ, ठीक है, बाएँ मुड़ी और छः किलोमीटर चली, बाएँ ऊपर की साइड होगा तो ये बाएँ मुड़ गई और कितना चली, छः किलोमीटर, कितना चली, छः, ठीक है। अब क्या कह रहा है, बाएँ मुड़ी छः किलोमीटर चली, फिर वह दाएँ मुड़ी, दाएँ इधर की साइड होगा और वह चार किलोमीटर चली, प्रस्थान स्थल से कितनी दूरी है, ठीक है, यहाँ से ये चार किलोमीटर चली। तो पूछ रहा है कि ये डिस्टेंस कितनी है, ये वाली, क्या बात है, ये वाली, तो बताइए ये क्या है। अब देखो इसमें दो, ये ट्रायंगल, दो समकोण ट्रायंगल बन रहे हैं, कौन से, राइट एंगल ट्रायंगल, समकोण त्रिभुज। अब इसमें हमें पाइथागोरस लगानी पड़ेगी। ये देखो पूरी डिस्टेंस कितनी है, छः, तो अगर मैं बात करूं तो ये आधी आधी निकालूं तो ये कितनी हो जाएगी, ये तीन हो जाएगी और ये तीन हो जाएगी, यहाँ से यहाँ तक, और ये यहाँ से यहाँ तक तीन। तो पहले मैं ये निकाल ले रहा हूँ, फिर ये निकाल लूँगा, तो इन दोनों को जोड़ दूंगा, वही डिस्टेंस निकलेगी। तो अब देखो यहाँ पे लगाना है तो मैं पाइथागोरस प्रमेय, तो पाइथागोरस प्रमेय कैसे लगाते हैं, ये कर्ण निकालने के लिए छः का वर्ग प्लस चार का वर्ग, छः का वर्ग प्लस चार का वर्ग, तो कितना हो गया, छः का वर्ग छत्तीस, चार का वर्ग सोलह। हम्म, नहीं गलत कर दिया मैंने, ये छः क्यों है, ये तो तीन है ना, चार का वर्ग प्लस तीन का वर्ग, तो तीन का वर्ग हो गया नौ और चार का वर्ग, वर्ग हो गया सोलह, तो सोलह प्लस नौ, ये रूट चढ़ा होता है इस पर, तो कितना हो गया, सोलह और नौ कितना हो गया, पच्चीस, और पच्चीस का रूट कितना होगा, पाँच होगा ना। तो ये जो वाली ये डिस्टेंस है ना, ये वाली, ये कितनी निकली, ये पाँच निकली। इसी तरह अगर मैं इसको भी निकालूंगा तो ये भी कितनी निकलेगी, पाँच निकलेगी, क्योंकि इसका आधार कितना था, चार, तो इसका भी तो आधार चार है। इसका जो लंब था वो कितना था, तीन, तो इसका भी तो लंब तीन है, तो इसकी वैल्यू, इसकी ये भी डिस्टेंस कितनी निकली, पाँच, और ये कितनी निकली है, पाँच, तो टोटल दोनों मिला के कितनी हो जाएगी, दस। तो option A is the right answer.
क्वेश्चन सही में आया। अब आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। ये अगला क्वेश्चन, इसका आंसर बताइए क्या कह रहा है। वो अपने घर से दक्षिण पश्चिम की ओर, ये कह रहा है अपने घर से दक्षिण पश्चिम की ओर मुख करके कविता पंद्रह मीटर चलती है। ये इसका घर है और ये दक्षिण पश्चिम की ओर चलती है, कितना, पंद्रह मीटर चलती है। और फिर उत्तर की ओर, उत्तर मतलब ऊपर की साइड मुंह करके बारह किलोमीटर चलती है। कितना चलती है, बारह किलोमीटर चलती है। तो ये बारह चल गई, कितना चल गई, बारह। अब क्या कह रहा है, वह अपने घर से जो कि उसका प्रारंभिक स्थल है, मतलब ये कितनी दूर है, यहाँ से ये वाली डिस्टेंस, क्या पूछ रहा है, यहाँ से ये वाली डिस्टेंस पूछ रहा है कितनी है, ये ये दूरी पूछ रहा है, ये वाली, बताइए तो कितनी है। ये राइट एंगल ट्रायंगल बन गया, ठीक है, समकोण त्रिभुज, पंद्रह बारह, तो ये कितना निकलेगा, ये पंद्रह दो सौ पच्चीस हो गया, ये कर्ण है तो कर्ण में से हम क्या घटा देंगे, ये घटा देंगे लंब, ठीक है। तो कर्ण दो सौ पच्चीस और माइनस एक सौ चवालीस, इस पे लगाओ कोष्टक, पाँच में से चार गया, एक बचा, और कितना बचा ये बाईस, बाईस में से चौदह गया, कितना बचा, आठ बचा। ये रूट लगा इस पर, तो इक्यासी कितने का वर्ग होता है, इक्यासी नौ का वर्ग होता है। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही आंसर है। आगे चलें अब, और यदि कुछ भी समय में ना आओ, ये क्वेश्चन समय में नहीं आ रहे हों, तो आप टेलीग्राम पर मुझे पर्सनल मैसेज करके बताइए कि क्वेश्चन हमारे समय में नहीं आ रहे, उनके लिए अलग से व्यवस्था की जाएगी, ठीक है। अच्छा, अपने घर से पूरब की ओर अस्सी मीटर, उसमें क्या है, आपको जो गूगल मीट सुना होगा आपने, गूगल मीट, इस पर क्या है लाइव क्लास चलती है, उसकी तरह जैसे आपकी आवाज़ भी जाएगी, ठीक है, और टीचर की भी जो लाइव बिल्कुल सेशन में पढ़ाई होती है, और सौ से ज़्यादा बच्चे उसमें होते नहीं, मैक्सिमम सौ बच्चे हो सकते हैं, और आप तुरंत पूछ सकते हो, टीचर पूछ सकता है कि बताइए, और बच्चा भी पूछ सकता है अपनी आवाज़ के थ्रू, और चेहरा भी आ सकता है, ठीक है, जैसे आपने देखी होगी उसी तरह क्लास चलती है। तो यदि कोई ज़्यादा वीक है तो बताना कमेंट सेक्शन में उसमें, ठीक है, टेलीग्राम पर जाके, टेलीग्राम का लिंक नीचे दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। तो इस क्वेश्चन को देखिए, अपने घर से पूरब की ओर अस्सी मीटर चलने के बाद एक व्यक्ति बाएं बीस मीटर चलता है, तो अपने घर से पूरब की ओर कितना चला है जी, पहले इसे मैं थोड़ा और छोटा कर दूं, ठीक है। अब देखो, अब क्या कह रहा है, अपने घर से पूरब की ओर अस्सी मीटर चलने के बाद एक व्यक्ति बाएं मुड़कर बीस मीटर चलता है, तो ये अपने घर से कितना चला है, अस्सी मीटर, ठीक है, कितना चला है, ये चला अस्सी मीटर।
अस्सी मीटर चला दिया मैंने। अब क्या कह रहा है, एक व्यक्ति बाएं मुड़कर, तो बाएं इसका ऊपर की साइड होगा, बीस मीटर चलता है, ये भाई बीस मीटर चला दिया मैंने, कितना, बीस मीटर। फिर वो किधर मुड़ता है, दाएं मुड़ता है, दाएं मतलब इधर की साइड होगा ना, सौ मीटर चलता है, तो ये सौ चल गया, कितना चल गया, सौ। ध्यान देना, ये सौ चल गया यहाँ तक मान लो। तब वह बाएं मुड़कर साठ मीटर चलता है, तब वह बाएं, बाएं मतलब ये ऊपर की साइड होगा ना, तो ये साठ चलेगा। ध्यान देना थोड़ा, उस पर बनाना पड़ रहा है। फिर पार्क में पहुंचने के लिए बाएं मुड़कर एक सौ बीस मीटर जाता है, तो बाएं इसका इधर ही तो होगा, तो एक सौ बीस मीटर, ये कितनी डिस्टेंस है, एक सौ बीस मीटर। अब क्या कह रहा है, उसके घर और पार्क के बीच कितनी दूरी है। अब देखो ध्यान से, ये इतनी जो डिस्टेंस है ये सौ है, तो ये यहाँ तक भी कितनी हो जाएगी, सौ, ये सौ हो जाएगी, कितनी हो जाएगी, सौ। अब इसकी बात करूँ ये कितनी है, तो ये बीस बची ना, ये बीस बची, तो यहाँ पे मैं इस तरह से ये लाइन खींच दूँ, कोई दिक्कत, ठीक है। अब पूछ रहा है कि ये इन दोनों के बीच की दूरी, तो ये डिस्टेंस पूछी गई है एक्चुअली में, ये, ये कर्ण पूछा गया है एक तरह से। अब मैं बात करूँ ये पूरी डिस्टेंस कितनी थी, ये अस्सी थी, और इसमें से ये इतनी कितनी है, ये बीस है, ये बीस है, तो ये भी तो बीस हुई, ये बीस है, ये इतना पार्ट, ये वाला बीस है, ये इतना पार्ट, तो ये इतना पार्ट ये भी तो बराबर है इसी के, तो ये भी बीस हुआ, ये निकल गया। टोटल साठ थी, अस्सी थी, तो अब ये कितनी बची, ये साठ बची। और ये वाली डिस्टेंस टोटल कितनी है, देखो ये साठ है यहाँ पे, ये इतनी, तो ये साठ हुई ये वाली, ध्यान देना ये साठ हुई, दिखाई दे रहा है, ये साठ, और ये कितनी है, ये बीस, तो साठ और बीस कितनी हुई, अस्सी, तो ये टोटल कितनी हो गई, अस्सी। अब देखो हमें निकालना क्या है, अब देखो ये अस्सी है, ये, ये कितनी है, साठ है, ये अंदर वाली ये अस्सी है, तो मुझे निकालना है कर्ण, तो दोनों का रूट लगा के वर्क करके जोड़ दूंगा। अस्सी का वर्ग कितना होता है, उठ उठ चौंसठ जीरो और छः छत्तीस प्लस छत्तीस सौ। ध्यान देना, अगर मैं इन दो जीरो को दो जीरो को ऐड करूँगा तो ये सौ बन जाएगा मान लो, तो बाहर निकल आएगा दस, और चौंसठ और छत्तीस कितना होगा, चौंसठ और छत्तीस कितना हो गया सौ, तो देखो इन दोनों को ऐड कर देता हूँ, कितना हो गया सौ। अब इसको जब हम बाहर निकालेंगे तो दो जीरो का एक जीरो, दो जीरो का एक जीरो, एक एक, तो सौ आंसर हो गया। ये कितने का वर्ग होता है, दस हज़ार सौ का, तो ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही है। सवाल समझ में आया, सवाल ठीक ठाक था, ठीक है। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। चलो इसको बताइए, इसका आंसर क्या होगा।
ये कह रहा है एक दिन सुबह रीता ने, एक दिन सुबह रीता ने सूर्य की ओर चलना प्रारंभ किया। अब ये देखना कि एक दिन सुबह रीता ने, सुबह सुबह सूर्य किधर से निकलता है? पूरब की साइड से, तो सूर्य की ओर चलना प्रारंभ किया। तो किधर की साइड चल रही है रीता? ये चल रही है सूर्य की ओर, पूरब की ओर। कुछ दूर चलने के बाद वह अपने बाईं ओर मुड़ी, बाईं ऊपर की साइड, तो बाईं ओर मुड़ गई, ठीक है, बाईं ओर मुड़ गई। और फिर एक बार बाईं ओर मुड़ी तो इधर मुड़ गई, ठीक है। तो क्या कह रहा है, फिर कुछ देर चलने के पश्चात फिर किधर मुड़ी? दाईं ओर मुड़ी, दाईं ओर नीचे की ओर, ठीक है। उसका मुख अब किस दिशा में है? तो इसका मुंह किस दिशा में है, कौन सी दिशा में है इसका मुंह? ये नीचे वाली दिशा कौन सी होती है, जल्दी से बताओ। ये होती है दक्षिण दिशा। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही है, ऑप्शन डी। तो अब चलते हैं आगे, अगला क्वेश्चन देखिए। इन चारों में से आपको डिफरेंट देखना है, इन चारों में से आपको अलग देखना है कौन सा अलग है, बताइए जल्दी से। ये 2017 में पूछा गया क्वेश्चन है, जल्दी से बताओ इसका आंसर क्या होगा। तो देखो बत्तख यही आंसर है, ये कोयल हो गई, ये तोता हो गया और ये कौवा हो गया, तो ये अलग हो गए तीनों और ये बत्तख अलग हो गए, ठीक है। अब आगे देखो, ये है बत्तख का बच्चा, ये मजदूर, ये शावक, ये बछड़ा। ये मजदूर बिल्कुल अलग हो गया, ये आदमी है, ठीक है, और ये तीनों ये, ठीक है, जानवर और ये बत्तख, ठीक है, बत्तख का बच्चा, ये जानवर की कैटेगरी में आ सकते हैं, आते हैं, और ये मजदूर अलग हो गया, मनुष्य की कैटेगरी में आ गया। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या है, तो ये है अगला क्वेश्चन, इसका आंसर बताइए। वाशिंगटन, ठीक है, न्यूयॉर्क, लॉस वेगास और ये सिडनी। तो इसमें बताइए इसका आंसर क्या होगा। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, सिडनी बिल्कुल अलग है और ये तीनों आपके सेम है। ये कहाँ है? ये आपके एक ही देश के शहर हैं और ये सिडनी अब दूसरे देश का है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, ये क्या कह रहा है, समय, रुचि, कौशल, जानकारी, ये सभी अलग एक ही है, ठीक है, और जो समय है वो अलग हो जाएगा। ये कौशल, जानकारी, रुचि, ये मानव से संबंधित है कि जानकारी, ठीक है, और ये समय बिल्कुल अलग हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, शुक्र, पृथ्वी, बुध, शनि, ये क्या कह रहा है, इसमें से अलग देखना है। तो देखो पृथ्वी अलग हो जाएगा, पृथ्वी पर क्या है, जीवन है, इन सभी पर जीवन नहीं है, ठीक है। आगे चलते हैं। तो ये कह रहा है क्रिकेट, शतरंज, हॉकी, फुटबॉल, इसमें से आपको अलग देखना है कौन सा अलग है। तो देखो ये आपका हॉकी हो गया, फुटबॉल हो गया, क्रिकेट हो गया, ये सभी मैदान में खेले जाते हैं और ये शतरंज आपका अलग हो जाएगा, ठीक है, ये मैदान में नहीं खेला जाता। ये देखिए किलोमीटर, किलोग्राम, टन, कुंटल, इसमें बताइए कौन सा डिफरेंट है। तो ये वो ये वाला पहला ऑप्शन बिल्कुल अलग हो जाएगा। ये क्या है, मीटर, किलोमीटर, ये सभी किसके हैं, द्रव्यमान, किलोग्राम, कुंटल और ये टन, भार को नापते हैं। और ये किलोमीटर किसको मापता है, ये दूरी को मापता है, तो ये अलग हो जाएगा। चलो इस क्वेश्चन को बताइए इसका आंसर क्या होगा। ये हो गया पेन, ये हो गया मार्कर, ये हो गया कागज़, ये हो गया हाईलाइटर। तो पेन, मार्कर और हाईलाइटर ये सभी क्या होते हैं, ये एक तरह से कागज़ पर चलाए जाते हैं, हाईलाइटर, पेन, मार्कर, ठीक है। अब आगे चलें, आगे क्या है, ये सब लिखने वाले हैं और ये कागज़ है, ठीक है, अलग हो गया। अगला देखिए, तो इसका आंसर बताइए जल्दी से क्या होगा। ए बी सी प्लस एक प्लस दो प्लस तीन प्लस एक प्लस दो, मतलब प्लस एक, ठीक है। इसमें क्या किया है, डी जी एच प्लस तीन किया है और इसमें प्लस तीन किया है। सी एफ आई, तो इसमें क्या किया है, सी तीन और तीन छः प्लस तीन किया है और प्लस तीन किया है, छः और तीन नौ। और बी डी एफ, तो इसमें क्या किया है, इसमें आपका बी डी एफ प्लस दो और प्लस दो। तो देखो इसमें से कुछ पता ही नहीं चल रहा है कि कौन सा डिफरेंट है, ठीक है। तो वैसे ये ये ऑप्शन होना चाहिए, यहाँ पे मुझे लग रहा है तीन तीन वाला कोई ऑप्शन होगा, ठीक है। वैसे अगर देखी जाए तो इस तरह से भी अगर देखें तो ऐसे हो सकता है कि इन दोनों के बीच में दो या दो से ज़्यादा का डिफरेंट है, डिफरेंस है, इसमें सिर्फ एक का ही डिफरेंस है, इस तरह से भी हो सकता है। या फिर यहाँ पे ऑप्शन ऐसा होना चाहिए जिसमें तीन तीन का डिफरेंस हो, ठीक है। चलो आगे चलते हैं, तो इसका ऑप्शन ए हो जाएगा। आगे देखो अगला क्वेश्चन, ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि एस यू वी, तो निकालो इसका क्या होगा।
एस उन्नीस और दो इक्कीस और दो तेईस, दो दो का डिफरेंस है इनके बीच, कितने का, दो का और दो का। यहाँ पे देखो कितने का है, तीन और तीन छः, छः और तीन नौ, तीन का और तीन का। यहाँ पे कितने का है, तीन का और तीन का। और यहाँ पर कितने का है, सोलह और तीन उन्नीस और उन्नीस और तीन बाईस। तो आपका ऑप्शन हो जाएगा ए। ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा आपका ए। ठीक है, आगे चलते हैं। चलो इसको ही बताइए इसका आंसर क्या होगा जल्दी से। क्वेश्चन नंबर दस, इसका बताइए आंसर क्या होगा। देखो ये कह रहा है O M Q, O M Q पंद्रह, पंद्रह में से दो गया, माइनस दो, और ये क्या, ये क्या किया इसने, इसमें ऐड कर दिया है, मतलब माइनस दो किया है, ठीक है पहले, और फिर कितना ऐड कर दिया इसमें, इसमें इसने ऐड कर दिया, अगर मैं ऐसे देखूं तो इसमें माइनस दो, ठीक है, माइनस चार। चलो देखते हैं अभी ये वाले देखो, वी कितने पर है, देखो टी कितने पर है, टी है बीस पर, तो ये अठारह माइनस दो, ठीक है, माइनस दो और प्लस चार। अगर देखूं माइनस दो और आर में कितना ऐड कर दूं मैं तो वी बन जाए, आर में मैं कितना ऐड कर दूं, आर में मैं प्लस चार कर दूं ना तो वी बनेगा। इसी तरह मैं इसमें देखो वी कितने पर आता है, ट्वेंटी टू, तो पहले किया है माइनस दो और फिर कितना किया है बीस में से एक्स, एक्स कितने पर आता है आपका, x by Z twenty four plus चार किया है, ठीक है, तो ये दोनों सेम है। इसी तरह ये भी सेम होगा, ये बीस, बीस में से चार गया, ये माइनस चार गया, ठीक है, यही अलग हो जाएगा आपका। और पी, पी और प्लस दो किया है इसने, ठीक है, और इसमें देखते हैं माइनस दो और M thirteen, thirteen is the fourteen, मतलब फोर ऐड कर दिया तो सेवनटीन, तो प्लस चार, माइनस दो प्लस चार, माइनस दो प्लस चार, माइनस दो प्लस चार, ये बिल्कुल अलग है। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे देखो अगला क्वेश्चन नंबर ग्यारह, इसका बताइए जल्दी से आंसर क्या होगा। देखो इसने क्या किया है, क्या किया है इसने, तीन, ठीक है, और इसमें देखो कुछ बन नहीं रहा है, इसमें बस एक ही हिसाब से बन सकता है। इसमें अगर स्वर ए है तो एक स्वर है, इसमें भी एक स्वर है और इसमें भी एक स्वर है और इसमें दो स्वर हैं, तो आपका डी ऑप्शन होना चाहिए मेरे हिसाब से। ठीक है, अब आगे चलें, चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसका आंसर बताइए जल्दी से क्या होगा। चलो इसका क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए जल्दी से क्या होगा। ये थर्टीन और ये ट्वेल्व और ये टेन, मतलब क्या किया है, तेरह में से एक गया, एक गया और बारह में से दो गया, minus one minus two, X by minus one और ये एक्स ट्वेंटी फोर और वी ट्वेंटी टू माइनस दो। इसी तरह ये ग्यारह, ग्यारह में से जे, ये माइनस वन और जे में से ये माइनस वन, यही अलग हो जाएगा, ये तो सही है। ये माइनस वन और तेरह में से दो माइनस टू, देखो ये तीनों बिल्कुल सेम है, यही अलग है, तो आपका यही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। चलो आगे चलते हैं, अब अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। तो बताइए क्वेश्चन नंबर थर्टीन, इसका आंसर क्या होगा। ये क्या कह रहा है, N N P R X W V, बताइए इसका आंसर क्या होगा जल्दी से। चलो देखो इसमें क्या है, तो ये देखो हो गया फोर्टीन, ठीक है, ये कितना हो गया चौदह, और ये सोलह और ये दो अठारह, मतलब दो दो का डिफरेंस है। इसमें देखते हैं ये चौबीस और ये कितना हो गया आपका, मतलब इसमें घटाया है। और इसमें देखते हैं इसमें माइनस वन माइनस वन और इसमें एम कितने पर आता है थर्टीन माइनस वन और ये minus one, V W X minus one minus one, तो ये भी सही है। तो ये तीनों क्या हैं, ये तीनों सेम है, ये तीनों क्या हैं, ये तीनों सेम है। ऑप्शन ए बिल्कुल अलग है, तो यही सही हो जाएगा। चलो अगला क्वेश्चन बताओ, अगले क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, इसका आंसर बताइए जल्दी से। तो देखो इसमें क्या है, ये क्या कह रहा है कि सी ई जी आई और एस यू डब्ल्यू बाई, समझ में आ रहा है, तो वही नंबर है और क्या है, तेरह और दो पंद्रह, पंद्रह और दो सत्रह और दो उन्नीस, और ये हो गया तीन दो पाँच, पाँच दो सात, सात और दो नौ, उन्नीस और दो इक्कीस, उन्नीस और दो इक्कीस, इक्कीस और दो तेईस, तेईस और दो पच्चीस, यही आपका अलग है, कौन सा वाला, ये कितना और हो रहा है, तीन, सही है आपका, ये वाला अलग है, ठीक है, option D is the right answer. आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। ये कह रहा है कि एल I N E, अगर मैं इसमें एक चीज़ देखूं तो एक चीज़ मुझे कॉमन दिखाई दे रही है, ये तीनों जो तीनों हैं, ये, ये और ये, ये तीनों इन चार अक्षरों से ही बने, एल I N E से, ठीक है। लेकिन इसमें क्या है, इसमें ये ए अलग से आ गया, यही ऑप्शन सही है। आगे चलो अगला क्वेश्चन बताओ इसका आंसर क्या है। ये देखो, ये और ये और ये, ये तीनों क्या है, दस से डिवाइड हैं और ये दस से डिवाइड नहीं है, तो option D is the right answer. Fifty four, eighty one और ये आपका फोर्टी टू, ये थर्टी फोर, ये चौवन, ये बयालीस, ये इक्यासी, ये सभी तीन से डिवाइड हैं, तीन से डिवाइड है, तो थर्टी फोर आपका सही आंसर हो जाएगा। नाइन्टी सिक्स बिल्कुल सही आंसर है, छियानवे पूरी तरह चार से डिवाइड है, ठीक है। इस क्वेश्चन को देखिए, इसका आंसर क्या होगा जल्दी से बताइए। इसमें देखो क्या किया इसने, ये कट गया आपका कितने से, इसमें अगर हम बात करें तो ये आपका ये कट रहा है दो चार और छः और दो आठ, नौ से कट रहा है, ठीक है, ये तो कट ही रहा है दो से चार से। तो इसमें अगर बात करूं मैं तो सात तीन दस, चार दो छः, दस छः सोलह, पाँच चार नौ, सात और एक आठ। चलो देखते हैं इसको। अगर मैं इसमें बात करूं तो देखो ये हो गया छः दो आठ, नौ और आठ सत्रह, ठीक है। अगर इसकी बात करें छः चार दस, दस और सात सत्रह, ठीक है। देखो इसमें क्या किया इसने, इसमें इन सबको ऐड कर लिया है, इनके जो अंक हैं इनको जोड़ लिया है। छः चार दस, दस चार चौदह, चौदह तीन सत्रह, ठीक है। छः दो आठ, नौ और आठ सत्रह, तो ये भी सत्रह, ये भी सत्रह और ये सत्रह और पाँच दो सात, मतलब ये हो गया आठ और एक नौ, ठीक है, और पाँच चार नौ, नौ नौ अठारह, नहीं सात और एक आठ, आठ और पाँच तेरह, तेरह चार सत्रह, ये भी सत्रह, सात और तीन दस, दस और दो बारह, बारह चार सोलह। तो आपका ऑप्शन बिल्कुल डी सही है, क्योंकि यही अलग है, इसका जो अंकों का योग है वो सत्रह नहीं बैठ रहा है, ठीक है। तो आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। तो इस क्वेश्चन का आंसर बताइए इसका क्या है। एक सौ पच्चीस हो गया आपका, दो सौ सोलह हो गया, सत्ताईस हो गया, ये सभी क्या है, ये सभी घन हैं, लेकिन एक सौ इक्कीस क्या है, ये वर्ग है, तो यही अलग हो जाएगा। एक सौ इक्कीस ग्यारह का वर्ग, एक सौ पच्चीस पाँच का क्यूब, सत्ताईस तीन का क्यूब और दो सौ सोलह छः का क्यूब, ठीक है। अब आगे चलें, अगला क्वेश्चन देखें क्या है। तो क्वेश्चन नंबर छः बताइए इसका आंसर क्या होगा। देखो दो चार छः नौ, तो इसका आंसर आपका होना चाहिए कौन सा, इसका आंसर होना चाहिए आपका डी, ठीक है, क्योंकि ये क्या है, ये एक विषम संख्या और वो सम है, ठीक है। तो आगे चलते हैं, इसमें क्या है, नौ हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सात, सात का आंसर बताइए क्या होगा। ये हो गया बावन, ये हो गया नाइन्टी सिक्स, ये हो गया थर्टी सिक्स, ये हो गया ट्वेंटी फोर। इसका आंसर बताइए क्या होगा। अगर मैं देखूं छियानवे, चार दूनी आठ एक, देखो इसमें क्या है, ये चार से पूरी पूरी तरह डिवाइड हो रही हैं ये तीनों, ये भी चार से, ये भी चार से, ये भी चार से, लेकिन जो बावन है ये चार से नहीं कट रही है, तो ऑप्शन ए हो जाएगा आपका सही, ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर है। अब आगे देखते हैं आगे क्या कह रहा है ये, आगे देखते हैं क्या कह रहा है। इसमें देखो क्या कह रहा है ये, सात का अगर हम देखें बावन, ठीक है, अभी सात क्वेश्चन पे दोबारा आओ, ये क्या कह रहा है, डिफरेंट देखना है। ये नाइन्टी सिक्स हो गया, ये ट्वेंटी फोर हो गया, ये फिफ्टी टू, पाँच एक चार, ये भी तो कट रहा है चार से, तेरह चौक बावन, ठीक है। तो हमें कुछ और देखना पड़ेगा, ये भी तो चार से कट रहा है, चार से तो चार संख्याएं कट रही हैं, तो छत्तीस देखते हैं। छत्तीस क्या है, ये पू ये क्या है, ये पूर्ण वर्ग है, ठीक है, पूर्ण वर्ग संख्या है, नौ चौक छत्तीस। तो इस तरह से इसका आंसर डी होना चाहिए, ठीक है, क्या होना चाहिए, डी। चलो आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। तो अगला क्वेश्चन है, ये है एक सौ चवालीस, वन सिक्सटी नाइन, दो सौ छप्पन। तो पूछ रहा है इसका आंसर बताइए। तो देखो ये तो साफ दिखाई दे रहा है, ये वर्ग हैं तीनों, एक सौ उनहत्तर, दो सौ छप्पन, एक सौ चवालीस। ये क्या है, ये वर्ग नहीं है, ठीक है, ये आपका आंसर सही हो जाएगा।
चलो कोडिंग डिकोडिंग का आंसर बताइए क्या होगा इसका आंसर, जल्दी से बताओ इसका आंसर क्या होगा। इसने क्या किया है, हम्म देखो आई जे प्लस वन कर दिया, प्लस वन, अच्छा एन और O plus one, F G plus one, O P plus one, सब में प्लस एक प्लस एक प्लस एक किया है, ठीक है। नहीं ये लास्ट वाला कुछ अलग है, नहीं सही है, एम एन, ठीक है। तो इसी तरह हम इसमें प्लस एक प्लस एक कर देंगे, तो H I O P N O, ठीक है, और ओ पी और U V R S, I P O V S, I P O P V S, option A आपका बिल्कुल सही है। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसका आंसर बताइए जल्दी से क्या होगा। इसमें क्या किया है, P R S A B C, मतलब दो ऐड करते गया है, कितना ऐड करते गया है, दो ऐड करते गया है। हर एक नंबर में इसने कितना ऐड कर दिया, दो ऐड कर दिया। एस उन्नीस पर आता है, यू कितने पर आता है, यू आता है आपका ट्वेंटी वन, इसमें भी दो ऐड किया है, तो हम इसमें भी हर एक में प्लस दो कर देंगे। तो सी में प्लस दो करेंगे तो पाँच ई आ गया, क्या आ गया ई, और एच में प्लस दो करेंगे तो क्या आएगा जे, और आई में प्लस दो करेंगे तो क्या आएगा के, और एल में प्लस दो करेंगे तो क्या आएगा पी, और डी में प्लस दो करेंगे तो क्या आएगा एफ, और आपका आर में प्लस दो करेंगे तो टी, ई में प्लस दो करेंगे जी, और एन में प्लस दो करेंगे तो कितना आएगा सिक्सटी, मतलब पी। तो देख लो कौन सा आंसर है, ई जे के, ई जे के, और फिर क्या है P L M N, N होना चाहिए। क्या कर दिया मैंने इसमें, किसमें ऐड किया है, देखो सी में दो ऐड करेंगे क्या आएगा ई, ठीक है ई सही है। और मैं लास्ट से देखता हूँ, एन में दो ऐड करूँगा, एन चौदह, चौदह दो सोलह पी, तो ये दोनों हट गए ऑप्शन, ठीक है। अब इनको देखते हैं, ई में जी तो जी ऑप्शन डी सही है, ठीक है। लास्ट से देख लो, लास्ट से पीछे से, अगर एन में प्लस दो करूँगा तो क्या आएगा पी, और ई में प्लस दो करूँगा तो क्या आएगा जी, और आर में प्लस दो करूँगा तो क्या आएगा टी, तो ऑप्शन डी सही है। चलो इसका आंसर बताओ जल्दी से क्या होगा।
देखो इसने क्या किया है, इसमें इसने क्या किया है, प्लस ये क्या है, minus one plus one minus one plus one, तो माइनस वन करूँगा पहले में, तो माइनस वन करूँगा डी में से तो सी हो जाएगा, प्लस वन करूँगा तो एफ हो जाएगा, और माइनस वन करूँगा तो के हो जाएगा, और प्लस वन करूँगा तो एच आई हो जाएगा, और माइनस वन करूँगा तो एच हो जाएगा। तो C F K I H, C F K I H, option A is the right answer. सही में आया। आगे चलें तो इसका आंसर बताइए क्या होगा जल्दी से। I B P S P O 2012, तो बताइए इसका आंसर क्या हुआ। यदि किसी सांकेतिक भाषा में इसको इस तरह लिखा जाता है तो अदर को उसी भाषा में किस तरह लिखा जाएगा। देखते हैं क्या किया इसने। इसने एस नाइन्टी पे आता है, ठीक है, उन्नीस और ये अठारह, T plus one, U minus one, D plus one और बाई माइनस वन, ठीक है, प्लस वन फिर माइनस वन, नहीं पहले किया इसने माइनस वन उसके बाद प्लस वन, तो पहले हम करेंगे माइनस वन फिर प्लस वन। ओ में से एक गया तो क्या बचा, ओ में से एक गया तो एन बचा, ये ऑप्शन हट गया आपका। अच्छा इसमें प्लस करेंगे तो टी यू तीनों में है, तो माइनस करेंगे एच में तो जी जी इन दोनों में ये हट गया। ई में प्लस करेंगे, ठीक है, माइनस ही तो किया था एच में से, अब प्लस करेंगे तो प्लस करेंगे तो क्या आएगा, एफ। आपका ऑप्शन सी बिल्कुल सही है, सी बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। चलो इसका आंसर बताओ। किसी कोड भाषा में टेम्पल को इस तरह लिखा जाता है, दो चार छः, दो चार छः। देखो सेम वर्ड सेम अक्षर है, ठीक है, तो इसमें भी सेम अक्षर होने चाहिए। ओके, अब देख लो इसने कैसे लिखा है, तो टी ई एम, ओके, और पी, चलो इसको मैं छोटा करके बनाता हूँ पहले अच्छी तरह।
देखो इसने क्या किया है, इसने लिखा है, ये लिख दिया इसने T E M P L E, okay. अब इसमें इसने क्या किया है, ये लिखा है M E T E L P, ठीक है। तो देखो एम ये आ गया, ई ये आ गया और टी ये आ गया, इसी तरह पी ये आ गया, ई ये आ गया, एल ये आ गया, इस तरह से है। तो यहाँ पे मैं इसको भी क्या कर दूँगा, एफ ए टी और H F U L, F U L, तो एफ यहाँ पे और टी यहाँ पे, ए यहाँ पे, और आपका एफ यहाँ पे, ये यहाँ पे, ये यहाँ पे। तो देख लो इस तरह से कौन सा है। हम्म, क्या कुछ गड़बड़ कर रहे हैं, देखो इस तरह से नहीं होगा। चलो देखो इसमें क्या है, देखो नंबरिंग कर लो इसमें। अगर मैं टी को एक लिखता हूँ, ई को दो लिखता हूँ, एम को तीन, पी को चार और एल को पाँच, ई को छः, ठीक है। तो पहले क्या आया तीसरे नंबर का तीन, तीन, फिर क्या आया है, फिर आया आपका दो, फिर आया है एक, ओके। उसी तरह आगे देखते हैं तो फिर आया है सिक्स और फिर आया है आपका फाइव और फिर आया है फोर। उसी तरह इसमें देखेंगे तो one two three four five six seven eight, okay. तो इसमें देखते हैं क्या है, तो इसी तरह करो इसको, ठीक है। इसमें क्या आएगा आंसर, तो वन टू थ्री, तो पहले आना चाहिए क्या फोर, तो इसमें कितने थे, छः थे, तो तीन तीन के पेयर थे, तो इसमें आठ हैं तो चार चार के पेयर होंगे, जाहिर सी बात है। तो पहले क्या आएगा, टी, क्या आएगा टी, फिर आएगा आई, फिर आएगा ए, फिर आएगा F, T I A F, T I A F, ये दोनों ऑप्शन हट गए। अब पीछे देखो, अब यहाँ से क्या हुआ था, ये लास्ट वाला जो था वो आ गया था यहाँ से, अब तो यहाँ से लास्ट वाला आ जाएगा, तो L U F H, L U F H, तो शायद आपका ऑप्शन बी है, L U F H, L U F H, option B आपका बिल्कुल सही आंसर है। तो आगे चलें अब, सही में आ गया कि नहीं आ गया? ये क्या कह रहा है, फार्मर, फार्मर को इस तरह से लिखा जाता है, तो ठीक है, तीन और तीन छः, इसमें छः है, इसमें कितने हैं, तीन और तीन छः और एक सात, इसमें सात है उसमें छः है, ध्यान से देखना, ठीक है। तो इसको करते हैं, कैसे करते हैं, ठीक है। <clears throat> तो देखो एफ पहले आ गया ए एम, ठीक है, और उधर एम ई आर, ओके। तो देखो इसने क्या किया है, बताओ जल्दी से आंसर। एम ए एफ, इसने क्या किया है, जो एफ है वो यहाँ पहुँचा दिया, ठीक है, और ए ऐसा का ऐसा ही, और एम आ गया यहाँ पे। देखते हैं अभी इसमें क्या हो रहा है। तो इसे पहले मैं छोटा करता हूँ, उसके बाद देखते हैं। इसमें नंबरिंग कीजिए, one two three four five six. पहले क्या लिखा है इसने, एम थ्री, फिर क्या लिखा है, फिर लिखा है ए टू सेम का सेम, फिर लिखा है एफ, तो एफ कौन से नंबर पे था, एक पर। तो ये अगला वाला लिखा है चौथा वाला, ठीक है। इसी तरह इसमें करेंगे one two three four five six seven, ठीक है, इसी तरह से। तो पहले मैं कौन सा लिखूंगा इसमें, पहले कौन सा लिखूंगा, फोर। फोर पे क्या आ रहा है, ए, फोर पे क्या आ रहा है, ए ही तो आ रहा है। और फिर कौन सा लिखूंगा, फिर उसके बाद इसने कौन सा लिखा है, दूसरा, ऐसा का ऐसा ही, तो आई, ओके, ऐसा का ऐसा ही। फिर इसने कौन सा लिखा है, फिर लिखा है इसने पहला, तो कौन सा होगा पहला, जी ए आई जी, किसी में नहीं है। तो आपका ऑप्शन कौन सा हो जाएगा इसका, इसका ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा, बी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आगे चलें, अब अगला क्वेश्चन देखें क्या है। तो ये अगला क्वेश्चन, इसका आंसर बताइए जल्दी से क्या होगा, इसका आंसर बताइए जल्दी से क्या होगा।
तो देखो इसने क्या किया है, T E M P, T E M P और फिर क्या है O R A L, okay O R A L. तो टी को इसने लिखा है एस। अब ये ध्यान देना, टी को क्या लिखा है इसने, एस, तो माइनस एक किया है। टी में माइनस एक करके कहाँ पे लिखा है, यहाँ पर लिखा है एस, ये रहा एस। और ई, ई में कितना किया है, माइनस एक, तो ये ई हो गया। ई में क्या किया है, माइनस एक। फिर क्या लिखा है इसने, डी, क्या लिखा है, डी, ये भी माइनस एक है। फिर एल, एल लिखा है किसका, एम का, तो एम में से माइनस एक है, एम में से भी माइनस एक है, क्या है, माइनस एक, तो क्या लिखा, एम का माइनस एक एल हो गया, ठीक है। उसी तरह क्या लिखा है इसने, पी, ओके, तो पी का माइनस एक क्या है, पी का माइनस एक है ओ, ठीक है, तो ओ हो गया, और ये पी इधर, तो ये समझ पा रहे हो, ये इस तरह से उल्टा चल रहा है बिल्कुल, ठीक है। आधे अक्षर ये वाले, ये वाले अक्षर यहाँ से चल रहे हैं, ठीक है। तो देखो पी का, पी में से जब हम माइनस करेंगे तो क्या आएगा, ओ आएगा, तो पहले नंबर पे लिख दिया है। इसी तरह इसके जो आधे अक्षर हैं ये देख लो, ये दो और दो चार, दो और दो चार, यहाँ से भी, तो एस में से अगर मैं एक घटाता हूँ, एस में से एक घटाता हूँ तो क्या आएगा, आर ही तो आएगा, समझ में आ रहा है। एस में से अगर मैं एक घटाता हूँ तो क्या आएगा, देखो ये मैंने आधे अक्षर ले लिए, ये ध्यान देना, ये ऊपर वाले आधे इधर के, ठीक है, तो इसमें मैं क्या ले लूँगा, इधर के, ठीक है, चार। अब इसमें से जो पी था, पी में से मैंने माइनस एक किया तो ये पहले नंबर पे आएगा, तो एस में से माइनस एक करूँगा तो पहले नंबर पे आएगा, एस में से माइनस एक करूँगा तो क्या आएगा, आर, ओके, ये दोनों ऑप्शन हट गए। अब एन में से माइनस एक करूँगा, एन में से माइनस एक करूँगा, ये एन, तो क्या आएगा, एन में से जब मैं माइनस एक करूँगा तो क्या आएगा, एन में से एम आएगा, तो आर एम, ओके। इसी तरह ओ में से माइनस एक करूँगा तो एन आएगा। इसी तरह सी में से माइनस एक करूँगा तो बी आएगा, आर एम एन बी, ये सेम हुआ आर एम एन बी। ये इतना क्लियर हुआ।
ठीक है, इतना क्लियर हुआ। अब देखते हैं इसमें क्या किया इसने, इसमें ओ पी कर दिया, मतलब प्लस एक कर दिया है, यहाँ पे बैठा दिया प्लस एक करके। इसी तरह आर में एक कर दिया, एस पहुँचा दिया, ए में एक कर दिया, प्लस कर दिया, और एल में प्लस एक कर दिया तो एम हो गया। इसी तरह हम इसमें कर देंगे, तो अगर ये कहाँ है, एस हो गया, ठीक है। अब आई में मैं प्लस एक करूँगा तो आई में प्लस एक करूँगा तो जे होगा। अब जे मुझे यहाँ नहीं रखना है, कहाँ रखना है, एंड में, ठीक है। तो यहाँ पे रखना है जे। उसके बाद डी में प्लस एक करूँगा तो ई, तो यहाँ रखना है ई। उसी तरह ई में प्लस एक करूँगा तो क्या आएगा, ई एफ, तो एफ यहाँ रखना है। उसी तरह आर में प्लस एक करूँगा तो एस, तो एस यहाँ रखना है। आपका ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। अब एक बार और समझ लो इसको ध्यान से देखो, इसने क्या किया है ये ध्यान से देखो। अब इसमें देखना है इसने क्या किया क्या है, मैं बता रहा हूँ। ये जो पी है ना, पी में इसने प्लस एक किया और यहाँ पे बैठा दिया। पी का क्या होगा, प्लस एक, पी में जब एक प्लस कर रहा है कि माइनस कर रहा है, ठीक है, इधर ये माइनस कर रहा है और इधर ये प्लस कर रहा है। अब ये ध्यान से देखो, क्वेश्चन बढ़िया है। इसमें फिर माइनस किया तो ये फिर बैठा रहा है यहाँ पे, इसमें माइनस किया ये बैठा रहा है यहाँ पे, और इसमें माइनस किया ये बैठा रहा है यहाँ पे, और इसी तरह इसमें प्लस किया तो यहाँ पे, और ये प्लस किया तो यहाँ पे, और इसमें प्लस किया तो यहाँ, और इसमें प्लस किया तो यहाँ। इस तरह से कहानी चल रही है। क्लियर हुआ आप? चलो आगे चलते हैं, अब अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। और इसी तरह इसमें किया इसने, देखो इसी तरह इसमें किया है, ये दो चार ये हो गए और चार ये हो गए। एस में से माइनस एक करूँगा तो आर आएगा और इधर बैठा दूंगा। एन में से माइनस एक करूँगा तो एम आएगा, यहाँ आ गया। ओ में से माइनस एक करूँगा तो क्या आएगा, एन आएगा, ये आ गया। सी में से माइनस एक करूँगा तो क्या आएगा, बी आएगा। इसी तरह मैं इस यहाँ से प्लस एक करता जाऊँगा, प्लस एक करके और उधर पहुँचा दूंगा इधर की साइड। तो आई में प्लस एक करूँगा तो जे हो गया, डी में प्लस एक करूँगा तो ई हो गया, ई में प्लस एक करूँगा तो एफ हो गया, आर में प्लस एक करूँगा तो एस हो गया। यही आपका आंसर हो गया, option A is the right answer. Question बढ़िया था, ठीक है। अब आगे देखो अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन थर्टी फाइव, बताओ इसका आंसर क्या है जल्दी से। टेन और यू जी क्यू, ये हो गया प्लस वन यू, बीस और एक इक्कीस, पाँच और दो सात प्लस दो मतलब प्लस एक प्लस दो और शायद प्लस तीन, हम्म, प्लस तीन, तो इस तरह इसमें ऐड कर दो। तो अगर मैं टी में प्लस तीन करता हूँ तो क्या होता है डब्लू, और आर में प्लस एक करता हूँ तो क्या होता है आर एस एस और लास्ट में डब्लू, ठीक है, दो ऑप्शन है। और ए में प्लस दो करता हूँ तो सी, ऑप्शन सी सही है।
सी में प्लस दो ही तो बीच वाले में दो ही तो ऐड करने हैं, तो सी हो गया। आगे चलें अब, चलो इसका आंसर बताओ जल्दी से क्या होगा। ये असंगत पूछ रहा है, इसमें कौन सा असंगत होगा, बताओ इसका आंसर क्या होगा जल्दी से। तो देखो इसमें क्या है, ये सिंपल है, कुछ नहीं है। इसने क्या किया है, तेरह का वर्ग कितना होता है, वन सिक्सटी नाइन, ठीक है। चलो देखो इसमें क्या है, तेरह का वर्ग किया प्लस तेरह ऐड कर दिया, बारह का वर्ग किया प्लस बारह ऐड कर दिया, बारह का वर्ग एक सौ चवालीस प्लस बारह, तो ये कितना हो गया एक सौ छप्पन और एक सौ बत्तीस। ग्यारह का वर्ग किया एक सौ इक्कीस प्लस ग्यारह प्लस ग्यारह, तो कितना हो गया एक सौ बत्तीस। सत्रह का वर्ग करूँगा और कितना ऐड करूँगा सत्रह, तो इतना बैठ पाएगा नहीं बैठ पाएगा, ठीक है। तो ये गलत है, ऑप्शन सी आपका बिल्कुल गलत है। आगे चलें अब अगला क्वेश्चन देखें क्या कह रहा है। छः दो सौ बावन तो पाँच, ठीक है, बताइए इसका आंसर। देखो छः का वर्ग, छः का क्यूब कितना होता है दो सौ सोलह। ये इसने क्या किया, पहले का क्यूब किया है और फिर इसी का वर्ग करके जोड़ दिया है। छः का वर्ग कितना होता है छत्तीस, इसी को जोड़ दिया, छः छः बारह की दो और तीन इक्कीस और तीन कितना हो गया इक्कीस और तीन कितना हो गया चौबीस, चौबीस और एक पच्चीस, दो सौ बावन। मतलब जो पहली संख्या है उसका क्यूब किया, फिर उसका वर्ग किया, दोनों को जोड़ दिया। अब इसका पहले मैं क्या करूँगा, क्यूब करूँगा, तो क्यूब कितना हो गया एक सौ पच्चीस। अब इसका वर्ग करूँगा, वर्ग कितना हो गया पच्चीस, दोनों को ऐड कर दूंगा, कितना हो गया एक सौ पचास। Is that clear? ये वैन आर एक का क्वेश्चन आ गया, बताइए इसका आंसर क्या होगा। सिंपल है, इसमें कुछ नहीं है। देखो बताओ इसका आंसर क्या होगा। जो देवनागरी है उसके अंदर हिंदी भी आएगी, संस्कृत भी आएगी। देवनागरी ये हो गया देवनागरी, और ये हो गई हिंदी, और ये हो गई संस्कृत। ऑप्शन ए सही है। अच्छा इसका आंसर बताइए क्या होगा। ये देखो जूता है, जूता, चमड़ा और कागज। तो जूता किसका बनाया जाता है, चमड़े का, और कागज, कागज लकड़ी की बनाई जाती है, ठीक है, ऑप्शन डी। इस क्वेश्चन का आंसर बताइए, फ़ारेनहाइट, सेल्सियस, केल्विन, पास्कल, इन चारों में से एक अलग है। तो देखो फ़ारेनहाइट, सेल्सियस, केल्विन, पास्कल, ये पास्कल अलग हो जाएगा। ये क्या है, दाब का, दाब का मात्रक है। और केल्विन, फ़ारेनहाइट, सेल्सियस, ये डिग्री सेल्सियस, ये केल्विन और ये, ये केल्विन और ये फ़ारेनहाइट, ये सब टेम्परेचर के मात्रक हैं। किसके, डिग्री, टेम्परेचर, केल्विन कितना टेम्परेचर है, ठीक है। तो इस तरह से हैं। चलो तो चलो बताओ अगला क्वेश्चन, इसका आंसर बताओ। नीचे दी गई आकृति में आयतों की संख्या, किसकी संख्या? आयतों की संख्या, बताइए इसका आंसर क्या होगा। तो कितने आयत हैं इसमें? ऑप्शन दिया है ये रही, बताइए जल्दी कितने आंसर है, आयत कितने हैं इसमें। तो जिसने भी आंसर सी बताया है, जिसने भी आंसर सी बताया उसका आंसर बिल्कुल गलत है। क्या है? बिल्कुल गलत है भाई। देखो इसमें आंसर कितना होगा इसका? पाँच। अब देखो कैसे, ये हो गए दो और एक तीन, कितने हो गए? तीन, एक ये वाला, एक ये वाला और एक ये पूरा, तीन हो गए। एक ये हो गया चार और एक ये हो गया आपका पाँच। और ये कहाँ हो जाएगा? ये तो देखो कोने पूरे तरह है नहीं, ये आयत नहीं है, ठीक है। तो पाँच, option A is the right answer. चलो इसका आंसर बताओ, इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर बताओ जल्दी से क्या होगा। ये क्या कह रहा है, दस दूनी बीस और बीस में से कितना गया? दो। तीस तिया नब्बे और नब्बे में से कितना गया? छः। तो चलो इसको देखिए, इसमें क्या है कि दस दूनी बीस, बीस माइनस दो अठारह, तो दो एकन दो, ये घटाया, ठीक है। तीन दूनी छः, मतलब तीन गुणा दो, इस पहली वाली संख्या में दो का गुणा किया है फिर घटा दिया है, इसमें एक का गुणा किया है फिर घटा दिया है, तो इसमें तीन का गुणा करूँगा फिर घटा दूंगा, तो ये हो गया चौक चौबीस, दो सौ चालीस प्लस आठ चौक बत्तीस, दो सौ, दो सौ बहत्तर, दो सौ बहत्तर में से कितना घटा दूंगा मैं? दो सौ बहत्तर में से बारह घटा दूंगा, तो कितना बचा? दो सौ साठ। Option C is the right answer. आगे चलते हैं अब, ये असंगत पूछ रहा है, इसमें से बताइए कौन सा असंगत है भाई। देखो चार और चार आठ, आठ और चार बारह, बारह और चार सोलह, चार चार आठ, आठ और चार बारह, बारह चार सोलह, पाँच चार नौ, नौ चार तेरह, तेरह चार सत्रह, ठीक है, चार चार चार, और ये हो रहा है भाई दो चार छः, हम्म, छः और चार दस, दस चार चौदह, तीन चार सात, सात और चार ग्यारह, ग्यारह चार, हम्म, पंद्रह। सभी सेम बैठे, कैसे बैठ रहे हैं भाई? दोबारा देखने दो, ये चार और चार आठ हो गया, आठ और चार बारह हो गया, ठीक है, और ये एन कितने पर आता है, एन आता है फोर्टीन, चौदह पर, तो इसमें कितना होगा, दो ऐड होगा, ठीक है। तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। इन सब में क्या है, चार चार का डिफरेंस है, चार चार का डिफरेंस है इन नीचे वाले तीनों में, इसमें, इसमें और इसमें। इसमें कितने का डिफरेंस है, जो लास्ट वाला है उसमें दो का डिफरेंस है, इसलिए ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अब इस क्वेश्चन को देखिए, इसका आंसर बताइए जल्दी से क्या होगा, इसका आंसर बताओ जल्दी से क्या होगा। तो देखो ये क्या कह रहा है, जीरो टू मतलब दो, फिर दो से दस हो गया तो आठ हो गया, और आठ से दस से तीस हो गया तो बीस हो गया, और फिर आगे क्या है, आगे ये एक सौ तीस से दो सौ बाईस हो रहा है, मतलब एक सौ तीस से दो सौ तीस हो रहा है, आठ कम नाइन्टी टू। अगर मैं इसमें देखूँ तो ये हो गया आपका छः और ये हो गया बारह। अगर चौबीस ऐड करके देखूँ कितना, छः छः दूनी बारह, छः तिया अठारह अगर ऐड करके देखूँ तो देखता हूँ कितना बनता है। अठारह अगर मैं इसमें ऐड करूँ कितने में, बीस में, तो कितना हो जाएगा आपका अड़तीस, कितना हो जाएगा अड़तीस। हम्म, और अड़तीस को तीस में ऐड करूँ तो कितना हो जाएगा अड़सठ, ठीक है, अड़सठ बन रहा है, तो अड़सठ ऑप्शन तो है, तो मुझे लग रहा है अड़सठ ही सही होगा। अगर मैं कितना करूँ, कितना, छः दूनी बारह, छः तिया अठारह, मतलब बारह दूनी चौबीस। अगर हम चौबीस ऐड करते हैं तो चवालीस, और चवालीस अगर इसमें ऐड करूँगा तीस में तो चौहत्तर, चौहत्तर तो ऑप्शन ही नहीं है, ऑप्शन आपका सी सही होगा। अब कैसे होगा, अब ये देख लो एक मिनट। देखो इसने क्या किया है, इसने इन दोनों का डिफरेंस लिया है, कितना है, पहले दो है, फिर कितना है, फिर आठ है, फिर कितना है, फिर आपका आठ, फिर ये बीस है, ओके। अब इन दोनों का डिफरेंस लो तो इसका छः है प्लस इसका बारह है, तो जो नीचे वाली श्रेणी बनेगी उसमें कितना होगा, छः छः का, ठीक है, ये छः छः का बनना है इसमें, देखो छः का, तो इसमें नीचे भी छः का, तो अठारह, ठीक है, छः का, वो इसमें भी अठारह, तो छः तिया अठारह, तो चौबीस, ठीक है, इस तरह से बनता जाएगा, ये भी छः का। अब ये चौबीस किस में ऐड होगा, ये अठारह किसमें ऐड होगा, अठारह बीस में ऐड होगा। जैसे आठ बारह में ऐड हुआ तभी तो बीस मिला। अब बीस में कितना ऐड हो जाएगा, बीस में अठारह ऐड हो जाएगा, तो अठारह ऐड करूँगा तो कितना मिलेगा, अड़तीस।
ऊपर कितना मिलेगा, अड़तीस, ठीक है। अब अड़तीस को किसमें ऐड करूँगा मैं, तीस में। देखो दो को ऐड किया था मैंने जीरो में, तब मिला था दो। ऐसे ही दो में आठ को ऐड किया था, तब जो ऊपर वाली श्रेणी बनी थी जीरो टू दस तीस, ठीक है। इस तरह से कई श्रेणी बन रही है इसमें, ठीक है। तो इसी तरह मैं अड़तीस अब कहाँ पर रखूँगा, यहाँ पे तीस में ऐड करूँगा अड़तीस, तीस में कितना ऐड करूँगा अड़तीस, तब जो नेक्स्ट टर्म मिलेगा वो मिलेगा अड़सठ, ठीक है। इसी तरह ये नीचे वाला क्या है चौबीस, चौबीस कितने में ऐड होगा अड़तीस में, अड़तीस और चौबीस कितना हो गया आठ चार बारह की दो और ये तीन दो पाँच, पाँच और एक छः, बासठ, और बासठ को कितने में ऐड करूँगा अड़सठ में, कितने में अड़सठ में आठ दो दस और छः छः बारह और एक तेरह, एक सौ तीस। मतलब हमें नेक्स्ट टर्म मिल रहा है एक सौ तीस। सही में आ गया, पूरी श्रेणी सही में आ गई। दो तीन श्रेणी बन रही है, उसे देख लेना अच्छी तरह। अब देखो अगला क्वेश्चन, बताइए प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा। बारह और नौ कितना होता है इक्कीस, बारह और दस बाईस, तो इक्कीस हो गया। और इक्कीस में मैं कितना ऐड कर दूं, इक्कीस का पहले दो गुना करो, इक्कीस दूनी बयालीस, अगर बयालीस में छः ऐड कर रहा हूँ तो मुझे ये प्राप्त हो रहा है। अच्छा सत्रह और ये बीस कितना हो गया, सत्रह बीस कितना हो गया सैंतीस, और सैंतीस दूनी कितना होता है सेवेंटी फोर, चौहत्तर होता है। चौहत्तर में अगर मैं छः ऐड कर दूं तो कितना मिलेगा, अस्सी मिल जाएगा। बन गई बात, ठीक है, हो गया क्वेश्चन। तैंतीस और छत्तीस कितना हो गया, छः और तीन नौ, तीन और तीन छः, सिक्सटी नाइन, सिक्सटी नाइन। इसका अगर मैं दो से मल्टीप्लाई करता हूँ तो कितना हो जाएगा, सात दूनी चौदह, एक सौ अड़तीस। अब एक सौ अड़तीस में मैं कितना ऐड कर दूँ, प्लस छः, छः ऐड कर दूँ तो कितना हो जाएगा, आठ छः एक सौ चवालीस, कितना हो जाएगा एक सौ चवालीस। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। सही में आ गया। इन पहले मैंने क्या किया है, इन दोनों को जोड़ दिया है, फिर इसमें कितने का मल्टीप्लाई किया है, फिर दो का मल्टीप्लाई किया है, फिर उसमें मैंने कितना ऐड कर दिया, छः ऐड कर दिया, बस हो गया सवाल। चलो आगे देखो, अभी बयालीस पेज ही हुए हैं और अभी टू एट्टी टू टोटल एक सौ बयासी पेज हैं, अभी तो सिर्फ बयालीस पेज हुए हैं, ठीक है। तो थोड़ा मैं जल्दी करने की कोशिश करता हूँ, ठीक है।
चलो इस क्वेश्चन को देखो, ये क्या कह रहा है, ए ए प्लस जी मतलब प्लस छः कर दिया और फिर इसमें कितना ऐड कर दिया, सात में कितना ऐड किया कि तेरह हो गया, प्लस छः कर दिया और इसमें कितना ऐड किया, तेरह और छः उन्नीस, प्लस छः कर दिया, उन्नीस और छः कितना हो गया पच्चीस, मतलब बाई, कितना बाई, ठीक है। अच्छा अब ये देखो इसमें क्या हुआ है जी, सात और पाँच बारह, बारह पाँच सत्रह, सत्रह और पाँच कितना हो गया इक्कीस, सत्रह पाँच कितना होता है भाई, सत्रह पाँच बाईस होगा, तो यू बी होगा। तो पहले क्या आएगा वी, फिर बाद में क्या आएगा बाई, तो वी और बाई, सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। चलो इस क्वेश्चन को बताओ जल्दी से, इसका आंसर क्या होगा। सभी कीबोर्ड माउस हैं, सभी कीबोर्ड क्या हैं, माउस हैं, सभी कीबोर्ड क्या हैं, माउस हैं। और कह रहा है कुछ माउस प्रिंटर हैं, कुछ माउस क्या हैं, प्रिंटर हैं, कुछ माउस प्रिंटर हैं भाई। कोई प्रिंटर कीबोर्ड नहीं है, कोई भी प्रिंटर कीबोर्ड नहीं है, कोई भी प्रिंटर कीबोर्ड नहीं है। हमें क्या पता भाई, कुछ प्रिंटर माउस हैं, उसमें दिया होता तो हम बताते। कुछ प्रिंटर माउस हैं, कुछ प्रिंटर माउस हैं, बिल्कुल है भाई। ये प्रिंटर का कुछ पार्ट, कुछ पार्ट माउस से मिल रहा है ना, ये देखो ये वाला पार्ट कॉमन है, तो बिल्कुल सही है, कुछ प्रिंटर माउस हैं। अच्छा अगला कह रहा है सभी प्रिंटर माउस हैं, सभी प्रिंटर माउस कहाँ से हो जाएंगे, पहले ही बोल दिया उसमें। कोई कीबोर्ड प्रिंटर नहीं है, कोई कीबोर्ड प्रिंटर नहीं, हमें क्या पता, कुछ पता ही नहीं है, ठीक है, बोला ही नहीं है कुछ उसमें। तो देखो इसमें केवल मेरे हिसाब से एक ही सही है, कुछ प्रिंटर माउस हैं। अब देखते हैं क्या कह रहा है, केवल निष्कर्ष वन अनुसरण करता है भाई, option C is the right answer. चलो आगे, असंगत देखना है, आलू गाजर मूली ये तीनों जमीन के अंदर होते हैं, ठीक है, यानी कि जो पैदावार होती है वो तीनों की जमीन के अंदर होती है, और जो मटर हो गई ये ऊपर होती है, पौधे पर ऊपर, ठीक है, बेल पर। चलो आगे देखो अगला क्वेश्चन, गेहूं का पौधा रोटी आटा बीज, तो इसको क्या करना है इस तरह से, ठीक है, बताइए पहले क्या होगा, बीज बोया जाएगा तो तीन, फिर क्या होगा, गेहूं का पौधा बनेगा एक, फिर क्या होगा, फिर आटा बनेगा, फिर रोटी बनेगी भाई, तीन एक चार दो, तीन एक चार दो, ऑप्शन ए सही है। आगे देखो, आगे बताओ, एफ वाले फलक के विपरीत फलक पर होगा क्या होगा, एफ वाले विपरीत फलक पर क्या होगा, बताइए भाई क्या होगा।
तो देख लो इसमें क्या क्या कॉमन मिल रहा है। डी देखो सिंपली इसको ऐसे कर लो, डी डी हो गया, इसमें देखो क्लॉकवाइज चल लो, डी ई एफ, ओके, इसमें चल लो, ये कॉमन है डी, तो डी एच और ए, तो एफ के विपरीत क्या होगा, एफ के विपरीत ए हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एफ के विपरीत ए हो जाएगा। वैसे अगर हम क्या कहें तो देखो ऐसे सिंपल कर सकते हैं इस क्वेश्चन को। कैसे, इन दोनों की अगर मैं बात करूं तो ये एफ के बगल में है एच, ई जी एफ के बगल में है, ई एफ के बगल में है, डी एफ के बगल में है, तो G H E D, G H D, ये तीनों तो होंगे नहीं भाई इसके विपरीत, तो इसके विपरीत होगा क्या फिर, ये होगा। इस तरह से भी कर सकते हो। आगे चलते हैं, ये आया आपका ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन, इसको बताइए आंसर, इसका आंसर बताइए जल्दी से क्या होगा। जय उस गीतांजलि के पिता हैं जो दीपाली की बहन है। ये बना दिए मैंने जय। जय किसके पिता हैं, गीतांजलि के पिता हैं, जो दीपाली की बहन है, जो दीपाली की बहन है। दीपाली विजय की पुत्री है भाई, दीपाली विजय की पुत्री है। सरिता रोहित की सास है, अभी कुछ नहीं पता। हरिश्चंद्र जय के पिता हैं, हरिश्चंद्र हैं वो जय के पिता हैं। ये मैंने हरिश्चंद्र बना दिए भाई। हरिश्चंद्र क्या है, जय के पिता हैं। और सरिता विजय की पत्नी है, जो सरिता है वो विजय की पत्नी है, ये मैंने सरिता बना दी, विजय की पत्नी कर दी। अब विजय और सरिता की केवल दो पुत्रियां हैं, विजय और सरिता की केवल दो पुत्रियां, एक तो ये हो गई, और कौन सी थी, है? देखो विजय और सरिता की केवल दो पुत्रियां हैं। अच्छा ठीक है, ये और रह गया दीपावली, ये रो-, सरिता रोहित की सास है, सरिता रोहित की सास है, ये सरिता कौन है, रोहित की सास है, मतलब इसकी जो बेटी होगी ना उसका पति होगा कौन, रोहित। तो पहले देखते हैं पूछ क्या, रोहित का विजय से क्या संबंध है, रोहित का दामाद का संबंध है वैसे, ठीक है ठीक है। देखो क्या कह रहा है, जय उस गीतांजलि के पिता हैं, जो जय है उस गीतांजलि के पिता हैं जो दीपाली की बहन है, जो दीपाली की बहन है, ओके। और क्या कह रहा है, दीपाली विजय की पुत्री है, दीपाली विजय की पुत्री है, तो जय फिर पिता कैसे हुए, जय उस गीतांजलि के पिता हैं, उस गीतांजलि के पिता हैं जो दीपाली की बहन है। दीपाली ये दोनों बहन हुई ना, जो दीपाली की बहन है। उस गीतांजलि के पिता हैं जो दीपाली की बहन है, ठीक है। दीपाली विजय की पुत्री है, दीपाली विजय की पुत्री है। सरिता रोहित की सास है, ठीक है, सरिता रोहित की सास है। ये मान लो कोई रोहित है इधर, रोहित जिसकी इसकी बेटी से शादी हुई है, सरिता रोहित की सास है। और हरिश्चंद्र जय के पिता हैं, हरिश्चंद्र है वो जय के पिता हैं, ठीक है। और सरिता विजय की पत्नी है, सरिता है जो विजय की पत्नी है, ठीक है, ये पत्नी हो गई। और विजय और सरिता की केवल दो पुत्रियां हैं, विजय और सरिता की केवल दो पुत्रियां हैं, ठीक है। तो कह रहा है रोहित का विजय से क्या संबंध है, रोहित का विजय से क्या संबंध है, रोहित का संबंध पूछ रहा है ना, तो रोहित दामाद हुआ, ठीक है। Option D is the right answer. चलो इसका बताओ आंसर क्या होगा, इसका बताओ आंसर क्या होगा। तो देखो अगर मैं इसमें मैं कौन सा करूं, मैं करूं कौन सा ऑप्शन, मैं इसमें डी ऑप्शन अगर रखता हूं तो माइनस की जगह भाग हो जाएगा, चार हो जाएगा ये, ठीक है। देखते हैं क्या हो जाएगा, ये चार हो जाएगा और जो भाग है इसकी जगह माइनस हो जाएगा, तो चार माइनस छः, और इधर पाँच चौक बीस, ये बीस प्लस कितना हो गया अठारह बारह, ठीक है। तो बीस और चार चौबीस में से छः गए, क्या बचा अठारह, ऑप्शन डी सही है, ठीक है। मैंने बोला ना जब भाग वाला देखा करो, इसका पूरी तरह ऐसा चिन्ह बदलने पर पूरी तरह भाग चला जाए। अब जैसे ये माइनस है तो माइनस को अगर मैं भाग करता हूँ तो तीन का भाग पूरी तरह चला जाएगा, तीन चौक बारह, तो यही ऑप्शन होगा। इन तीनों को चेक करने की जरूरत ही नहीं है। आगे देखो अगला क्वेश्चन, तो बताओ इसमें भाई कौन सी आकृति समाहित है, इन चारों में से कौन सी आकृति ऐसी है जो इसमें समाहित है, बताइए, अंतर्निहित है। तो ये है, दिख रही है, साफ दिखाई दे रही है, ये रही भाई, ठीक है। ऑप्शन ए बिल्कुल सही है, ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर है। चलो आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। ये कह रहा है अगले क्रम पर आने वाले पद का चयन कीजिए, बताइए अगला पद कौन सा होगा। E F G H plus तीन, तीन ऐड किया, एच आठ और तीन ग्यारह, तीन ऐड किया, ग्यारह और तीन चौदह, तो तीन ऐड किया, और ये हो गया आपका चौदह और तीन सत्रह, मतलब इसमें भी तीन किया, तो अगले में भी तीन कर देंगे, सत्रह तीन बीस, टी होना चाहिए पहला अच्छा डी ऑप्शन सही है, ठीक है, डी ऑप्शन हो गया आपका। चलो आगे, ये क्या कह रहा है, इसकी मिरर इमेज पूछ रहा है, किधर रख के दर्पण छवि का चुनाव करें जो आकृति दाईं ओर, दाईं ओर मतलब यहाँ पे, ठीक है, यहाँ रखना है। बताओ जो तीर की डायरेक्शन है वो इस तरह से हो जाएगी, अरे इस तरह से, ठीक है, किस तरह से हो जाएगी, इस तरह से हो गई। और जो ये है वो किस तरह से हो जाएगा, ये यूं यूं हो जाएगा, ठीक है। और जो ये स्टार है ये यहाँ पे आएगा, ये ऊपर वाला, ये ऊपर वाला, ठीक है। और ये नीचे वाला स्टार है, ये इसमें कितने निकलेंगे, पाँच, ठीक है। ये ध्यान देना, ये पाँच नीचे है। अब इस तरह का देखो कौन सा ऑप्शन है, हम्म, ये ये गलत है, ये तो है ही नहीं, और ये भी गलत है। इन दोनों में से ये देखो, ये जो नीचे वाला स्टार है ये ऊपर पहुंचा दिया इसने, ये जो नीचे वाला स्टार है ये यहाँ पे पहुंचा दिया, यहाँ पे, ये गलत हो जाएगा, ये तो यहाँ आएगा ना, तो ऑप्शन आपका सी सही है। देखो जब हम इसको मोड़ेंगे तो इस तरह से होगा और ये इस तरह से हो जाएगा। इसी तरह जब ये इधर को आएगा पूरा, ये यहाँ तक बन गया, जब पूरा आएगा तो ये गोला यहाँ हो जाएगा और ये इस तरह से और इस तरह से, इस तरह से, इस तरह से होगा, ठीक है। तो देख लेना, ध्यान दो इस तरह से, ठीक है, इसी इसी लाइन पे, और बीच में दो ये गोले आसपास और वो बाद में। तो देखो कौन सा ऑप्शन है, हम्म, ये होगा नहीं, ये होगा नहीं, ये होगा नहीं, ऑप्शन जी सही है, डी। आगे चलो, इसका आंसर बताओ जल्दी से क्या होगा, इसका आंसर बताओ जल्दी से क्या होगा। तीन सौ छियासी, चार सौ एक, चार सौ सत्रह, चार सौ चौंतीस, इसमें कितना ऐड किया है, छियासी, चौदह इधर हो गया, एक ये पंद्रह ऐड किया है, पंद्रह, कलर चेंज कर दूँ मैं, कितना ऐड किया है पंद्रह, इसमें सोलह, इसमें सत्रह, इसमें अठारह, आठ चार बारह, लास्ट में दो आने चाहिए, और तीन अठारह, चौंतीस और अठारह कितना हो गया बावन, चार सौ बावन, option B is the right answer. दिख गया चार सौ बावन ऑप्शन बी। चलो इसको बताओ जल्दी से आंसर क्या होगा। देखो दो चार ऐड किया, चार चार ऐड किया, यहाँ भी चार, तो यहाँ भी चार होना चाहिए, ये चौदह चार अठारह आर होना चाहिए पहले नंबर पे। तो देखो ये दोनों हट गए। अब ये वाले देखो ग्यारह, ग्यारह में से एक गया दस, दस में से एक गया एक, ठीक है, एक एक जा रहा है, एच में से एक जाएगा क्या बचा जी, तो R G, option D is the right answer. इसको बताओ जल्दी से क्या होगा इसका आंसर, इसको बताओ जल्दी से। इसमें देखो ये देखो ये वाला ट्रायंगल देखो बीच वाला, ये तुम बीच वाला ट्रायंगल देखो किस तरह से है, इस तरह से है, फिर इसका मुंह इधर की साइड हो गया, फिर इसका मुंह नीचे की साइड हो गया, तो अब किधर होना चाहिए, अब इधर की साइड होना चाहिए। तो देखो ये हट गया, ये हट गया, ये हट गया, ऑप्शन बी सही है। ज़्यादा उसमें नहीं पढ़ना है, सिर्फ देखना है कहाँ से क्वेश्चन मिल रहा है। तो ये देखो ट्रायंगल घूम रहा है, साफ दिखाई दे रहा है, ट्रायंगल ये घूम रहा है। तो अभी इधर था ना ये नीचे की साइड, तो अब कैसे हो जाएगा, अब ऐसे हो जाएगा। तो ऐसे सिर्फ ये नहीं है, ये नहीं है, ये नहीं है, सिर्फ एक ही ऑप्शन है, ये पूरा हट गया। चलो अगला क्वेश्चन बताओ जल्दी से क्या होगा, जल्दी जल्दी बताना है आप क्वेश्चन। बर्फ़ ठंडा, बर्फ़ कैसी होती है भाई, ठंडी होती है। भाप कैसी होती है, गर्म होती है। ऑप्शन बी सही है। डी एफ जी चार दो छः दो आठ, तो इसमें क्या किया है, सात और दो नौ, नौ दो ग्यारह, मतलब चार में कितना ऐड किया, तीन, चार तीन सात। एफ में कितना किया, तीन, तीन तीन प्लस कर रहा है, तो इसमें भी तीन तीन प्लस कर देंगे। एम तेरह पर आता है, तेरह तीन सोलह पी हो गया, ओ अठारह आर हो गया, सत्रह तीन बीस P R T, P R T option is the right answer. एक सौ ग्यारह कितना हो गया, जल्दी से बताओ, ये क्वेश्चन अच्छा है, इसका आंसर बताओ जल्दी से क्या होगा, जल्दी से बताओ। दो घंटे हो चुके हैं अभी तुम्हारे इस पेज लग पाए हैं, अभी कितने, अभी पचास पेज लग पाए हैं, दो सौ बयासी पेज हैं अभी। जल्दी बताओ इसका आंसर क्या होगा। अब मैं जल्दी जल्दी करा रहा हूँ। इसमें क्या किया है इसने, सौ में से, सौ में से पहले ग्यारह माइनस कर दिया सौ में से, और सौ में प्लस ग्यारह कर दिया। देखो सौ में प्लस ग्यारह किया है, माइनस ग्यारह किया है, सौ में प्लस पाँच किया है, सौ में से माइनस पाँच करूँगा, ए ऑप्शन सही है। चलो ये क्या कह रहा है, विषम, विषम चुनने हैं आपको। तो चंद्रमा हो गया, मंगल हो गया, प्लूटो हो गया, शनि हो गया। ये मंगल, प्लूटो, शनि ये सब ग्रह हैं, ये क्या है, उपग्रह है, ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है डी एफ जी के एम एस यू, ये क्या कह रहा है भाई, चार दो छः, छः दो आठ, ग्यारह दो तेरह दो पंद्रह, सत्रह और तीन, और ये हो गया उन्नीस दो, ठीक है। ये ऑप्शन अलग है, ठीक है, इसमें तीन ऐड कर रहा है, सत्रह पे आता है, टी बीस पर आता है, तीन ऐड कर रहा है, यही अलग हो जाएगा, पाँच का सी। आगे देखो, ये देखो ये अलग हो जाएगा, ये वर्ग है, ये वर्ग है सब, पाँच का वर्ग, तीन का वर्ग, सात का वर्ग, आठ क्या है, दो का क्यूब है, ये अलग हो जाएगा। आकांक्षा, चलो इस क्वेश्चन को देखो, आकांक्षा नाम की एक लड़की, एक लड़की की तस्वीर की ओर दिखाते हुए राजीव कहता है, क्या कह रहा है? आकांक्षा नाम की एक लड़की की तस्वीर दिखाते हुए राजीव कहता है इसकी बेटी, किसकी बेटी? आकांक्षा की बेटी, ठीक है, समझ लेना, आकांक्षा और बेटी, बेटी को मैं बी लिख रहा हूँ, ठीक है, आकांक्षा की बेटी। हम्म, क्या हो गया? आकांक्षा की इसकी बेटी के पिता की पत्नी की माँ, मतलब आकांक्षा की माँ बोलना सीधे सीधे, ये माँ एम लिख रहा हूँ, ठीक है, ये फादर एफ, ठीक है, पिता की पत्नी है, क्या कह रहा है? पिता की पत्नी की माँ मेरी पत्नी की बेटी की माँ की सास है। मेरी पत्नी, मेरी पत्नी की बेटी की, मेरी पत्नी की बेटी की माँ, मेरी पत्नी की बेटी मतलब मेरी बेटी, मेरी बेटी की कौन है? सास है, ठीक है, मेरी बेटी, हम्म, क्या कह गया? पत्नी, मेरी पत्नी की बेटी की माँ की सास है, मतलब इसकी जो कौन है ये, ये कौन है? राजीव। जो राजीव की पत्नी है, जो राजीव की पत्नी है उसकी सास है वो, ठीक है, कौन, कौन सास है? एम। तो क्या कह रहा है? राजीव का आकांक्षा से क्या संबंध है? राजीव का आकांक्षा से क्या संबंध है? देखो मामा चाचा पिता ये तो होगा नहीं, क्योंकि राजीव इसी जनरेशन में, इसी जनरेशन में ये है, तो भाई बहन का होना चाहिए, तो ऑप्शन डी होना चाहिए वैसे तो। एक बार और देखता हूँ इसको। ये कह रहा है आकांक्षा नाम की एक लड़की की तस्वीर दिखाते हुए राजीव कहता है इसकी बेटी, आकांक्षा की बेटी, आकांक्षा की बेटी के पिता की पत्नी, आकांक्षा की बेटी के पिता की पत्नी, ओके, आकांक्षा की बेटी के, बेटी के पिता की पत्नी, तो यही तो पत्नी हुई, पिता की पत्नी की माँ, की माँ, ठीक है, यहाँ तक हुआ क्वेश्चन। मेरी पत्नी, मेरी मतलब राजीव, राजीव की पत्नी, राजीव की पत्नी मान लो ये हो गई, ठीक है, कोई पत्नी की बेटी की माँ की सास है, मतलब इसी की सास है, इसकी, इसी की सास ये है, ठीक है। राजीव का आकांक्षा से क्या संबंध है? तो ये भाई बहन हुए ना, राजीव और आकांक्षा भाई बहन हुए, ठीक है, तो क्या हो गया भाई। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। चलो इसका क्या है, अनुक्रम है, ठीक है। अगला बताओ क्या आएगा। देखो चार और चार आठ, आठ चार बारह, बारह चार सोलह, सोलह चार बीस, टी ऑप्शन बी। आगे देखो ये कितना है, point two five, point six five, तो कितना ऐड किया इसने, पॉइंट फोर जीरो, हम्म, यही ऐड किया ना, पॉइंट फोर जीरो। तो पॉइंट सिक्स फाइव में भी पॉइंट फोर जीरो ऐड करेंगे तो कितना आएगा, हम्म, छोटा करना पड़ेगा। पॉइंट सिक्स फाइव में मैं पॉइंट फोर जीरो ऐड करूँगा, point six five point four zero, तो फाइव सिक्स और फोर कितना हो गया, वन छः चार दस, तो वन पॉइंट जीरो फाइव। ओके, अब इसको मैं भाग दे के निकालूंगा तो देखो आंसर आपका बी होगा। कैसे, वन पॉइंट जीरो फाइव, उन्नीस बट्टे बीस तो वन से कम ही है ना, और ये वन पॉइंट टू है, ये वन पॉइंट वन है, तो वन पॉइंट जीरो फाइव यही होना चाहिए। अब कैसे देखते हैं, ये हो गया इक्कीस, इक्कीस बट्टे बीस, तो मैं जीरो को बाद में रख लूँगा, पहले दो का भाग देता हूँ, दो एकन दो, मतलब दो दस, दो धाम बीस, और फिर कितना बचा दस, दो पंजे दस, एक जीरो है तो पॉइंट, हम्म, हम्म, पॉइंट पहले से लगा था, और ये एक जीरो है तो वन पॉइंट जीरो फाइव। आगे चलते हैं, अब ये क्या है भाई, अब ये देखो क्या कह रहा है इसमें, देखो मैं बता रहा हूँ कैसे करना है आपको, ये टाइम लगाएगा। प्रिया का जन्मदिन ग्यारह अप्रैल को है, उसी वर्ष रानी का जन्मदिन सप्ताह के किस दिन आएगा यदि रानी का जन्मदिन इकतीस अगस्त को है। तो देखो इकतीस अगस्त ये दिन जोड़ लो, ठीक है, किस किस के, अप्रैल, मई के, जून के और जुलाई के, ठीक है, और क्या है अगस्त है ना, और पूरे अगस्त के दिन जोड़ के सात का डिवाइड दे दो, सात का डिवाइड दे दो, और फिर इसमें कितने दिन बचे, ग्यारह अप्रैल, ग्यारह अप्रैल में कितने दिन बचे इधर, अप्रैल, मई, जून, अप्रैल कितने का होता है तीस का, तीस में से कितने बचे तो उन्नीस बचे ना, उन्नीस ऐड कर लेना और फिर उसमें सात का डिवाइड करना, कितने दिन बचेंगे उसके हिसाब से आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है, देखो इसमें क्या कह रहा है ये, ये कह रहा है चार बक्से हैं, ठीक है, चार बक्सों में वजन इतना इतना है, निम्नलिखित बक्सों में से किसी भी संयोजन में कुल वजन किलोग्राम में कौन सा नहीं हो सकता। जल्दी देखना, इन सबको मैं देखता हूँ तो कौन सा वजन नहीं हो सकता। अगर मैं नौ और दो अ, कितना करूँ, चार और दो छः, नब्बे और साठ अगर मैं करता हूँ तो कितना होता है, छः और नौ एक सौ पचास, तो एक सौ पचास है, ठीक है। ये कह रहा है कौन सा नहीं हो सकता। अगर मैं छः और चार दस, नौ, एक सौ नब्बे, चलो वो तो है ही नहीं, और ये चार और दो छः, नौ चार तेरह, एक सौ तीस, एक सौ तीस इस ऑप्शन में ही नहीं है।
अगर ये क्या कह रहा है कि 160, हम्म, 160 नहीं हो सकता। अगर मैं इसको देखूंगा तो ये भी हो रहा है 40 और 20 60 और 60 60 120, ये भी हो रहा है। अगर 170 की बात करें तो 90 और 60 और 20 80, 80 प्लस 90 ये भी हो रहा है आपका 170, ये भी हो रहा है। 160 नहीं हो रहा है किसी को जोड़ने पर। अगर मैं 60 और 40 को जोड़ता हूँ तो 130 होता है, नहीं 90 और 40 को जोड़ता हूँ 130 होता है, और 6 और 6 ये 120 होता है, और सबको जोड़ता हूँ तो 6 और 4 10 2 12 और 9 1 210 होता है, तो 170 नहीं हो, कितना 160 नहीं हो रहा है, ठीक है, ऑप्शन डी। चलो इसका आंसर बताओ जल्दी से क्या होगा। ये कह रहा है कि इससे कौन सा वर्ड नहीं बनाया जा सकता, डायनामाइट, साफ दिखाई दे रहा है ऑप्शन सी। देखो इसमें कहीं एस दिखाई दे रहा है आपको, नहीं, और इसमें एस दिखाई दे रहा है, तो ये वर्ड इससे कैसे बन जाएगा भाई? जो इसमें वर्ड अक्षर है उन्हीं से तो बन पाएगा, तो ये नहीं बन पाएगा इस, क्योंकि इसमें एस है। चलो बताओ, एक्सप्लेन को इस कोड में लिखा जाता है तो जिम को उसी कोड में क्या लिखा जाएगा? तो इसने क्या किया है, 3 घटा दिया, एक्स में से कितना घटा दिया भाई, एक्स में से 3 घटा दिया, पी में से 3 घटा दिया, एल में से 3 घटा दिया, 3 3 घटा रहा है तो 3 3 तुम भी घटा दो। जी में से 3 गया कितना बचा, 7 में से 3 गया 4, डी बचा, ऑप्शन सी सही है। आगे चलो अगला क्वेश्चन देखो क्या है। तो ये है अगला क्वेश्चन, प्लस को अगर मैं गुणा करता हूँ, माइनस को प्लस लिखता हूँ और गुणा को क्या लिखता हूँ, भाग। तो देखते हैं, चलो करते चलो। इंटू का मतलब क्या है, इंटू का मतलब इसने डिवाइड लिखा है तो मैंने डिवाइड कर दिया, और माइनस का मतलब क्या है, प्लस, तो प्लस कर दिया। भाग का मतलब क्या है, माइनस, तो मैंने माइनस कर दिया। अब देखो, अब देखो इसमें अब कुछ नहीं है। अगर मैं 25 का इसमें भाग दूंगा तो 25 सत्ते नहीं, 25 तिया 75, कितना बचा 7, और 25 तिया 75, हम्म, 25 तिया 75 33 हो गया। अब बचा 33 प्लस 27, 33 ये प्लस 27 और माइनस दस, माइनस दस, तो ये दस सत्रह बचा। 17 और 33 कितना हो गया आपका 50, ऑप्शन बी सही है। चलो इस क्वेश्चन को बताइए इसका आंसर क्या होगा।
इस क्वेश्चन को बताइए इसका आंसर क्या होगा। तो देखो इसने क्या किया है, नौ गुणा तीन तो तीन हो गया, पंद्रह गुणा तीन तो पाँच हो गया, तो साठ गुणा पाँच बारह हो गया, तो सत्ताईस गुणा तीन नौ हो गया। ऑप्शन बी समझ में आया कुछ? देखो ये गुणा नहीं है, ये भाग है, इसने भाग कर रहा है, गुणा की जगह पे भाग कर रहा है। तीन त्रिका नौ, पागल बना रहा है, तीन पंजे पंद्रह, पाँच बारह पन्ना साठ और नौ तीस सत्ताईस, नौ option is the right answer. चलो आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। इसका आंसर बताओ जल्दी से क्या है। ये पाँच की पावर तीन कर रहा है, तो पाँच की पावर तीन करेगा कितना आएगा, एक सौ पच्चीस। ये दस की पावर चार कर रहा है, दस की पावर चार करेगा कितना आएगा, दस हज़ार। दो की पावर पाँच कर रहा है भाई, दो की पावर पाँच करेगा थर्टी टू आएगा, कितना आएगा, थर्टी टू। ये क्वेश्चन कह रहा है कि एक महिला है तीन किलोमीटर उत्तर की ओर चलती है, ये तीन किलोमीटर मैंने उत्तर की ओर चला दिया, फिर पश्चिम की ओर मुड़कर चार किलोमीटर चलती है, चार किलोमीटर चला दिया, और फिर दक्षिण की ओर मुड़कर सात किलोमीटर चलती है, सात चला दिया भाई, और फिर वह अपनी बाईं ओर मुड़ती है, तो बायां किधर हुआ इसका, बायां इधर हुआ ना, कितना चलती है, चार किलोमीटर। अब पूछा है वह अपनी प्रारंभिक स्थिति से अब कहाँ पर है, तो चार किलोमीटर ये यहाँ इस सीध पे है ना, ये पहले यहाँ पर थी, तो अब पूछ रहा है ये वाली डिस्टेंस, तो टोटल कितनी है ये सात, सात में से तीन इधर है, तो इतनी ये वाली कितनी बची, ये चार बची, और कौन सी दिशा में, तो ये है आपकी दक्षिण दिशा में। कौन सी दिशा में, दक्षिण दिशा में, चार किलोमीटर दक्षिण। हम्म, ऑप्शन डी, ऑप्शन डी बिल्कुल सही आंसर है, चार किलोमीटर दक्षिण। इसको बताइए जल्दी से। कुछ सेब लाल हैं तो ये हो गया सेब, और कुछ सेब लाल हैं, ये हो गया लाल। सभी लाल संतरे हैं, जितने भी लाल हैं वो क्या हैं, संतरे हैं। तो क्या कह रहा है, कोई संतरे सेब नहीं है, कोई भी संतरे सेब नहीं है, गलत जवाब। कुछ सेब संतरे हैं, कुछ सेब संतरे हैं, बिल्कुल सही। ऑप्शन बी मतलब केवल निष्कर्ष सेकंड सही है, ऑप्शन बी सही है बिल्कुल। ये कह रहा है क्या कि दिए गए घन प्रसन्न आकृति में से खुले घन नहीं बनाया जा सकता।
तो अब यहाँ पर ध्यान देना, देखो ये क्या कह रहा है कि खुला जो ये खुला घन है, ठीक है, इसको बंद करके कैसा इनमें से कौन सा नहीं बनाया जा सकता। तो ये ध्यान देने वाली बात है कि ये और ये क्या है, एक दूसरे के विपरीत हैं, तो इसमें ये दोनों एक साथ नहीं दिख सकते। इसी तरह ये और ये दो एक दूसरे के विपरीत हैं तो ये भी नहीं दिख सकते, और ये और ये एक दूसरे के विपरीत हैं तो ये भी नहीं दिख सकते। तो देखते हैं कौन सा नहीं बनेगा। तो इसमें आपको कौन सा दिखाई दे रहा है, देखो ये ऑप्शन ए ही सही है आपका बिल्कुल। ये दोनों तो एक दूसरे के विपरीत है ना, तो फिर ये बगल में कैसे दिखाई दे रहे हैं, तो यही आपका गलत है, ठीक है, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। वो पूछ रहा है कौन सा गलत है, तो ऑप्शन ए सही है बिल्कुल। चलो इसको देखो ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है निम्न आकृतियों वर्ग अंतरिक्ष यात्रियों को दर्शाता है। जो वर्ग है, ये देखो वर्ग है ना, वर्ग, तो ये वर्ग किसको दर्शा रहा है, ये जो वर्ग है ये अंतरिक्ष यात्रियों को दर्शाता है, अंतरिक्ष यात्री। और जो आपका त्रिभुज है वो तैराकों को दर्शाता है, ये तैराक, तैराकों को दर्शाता है। वृत्त महिलाओं को दर्शाता है, महिला। और आपका आयत भारतीयों को दर्शाता है, जो आयत है ये भारतीयों को दर्शाता है। अब देखते हैं क्या कह रहा है ये, अक्षरों का कौन सा समूह उन महिलाओं को दर्शाता है, मतलब जो वृत्त के अंदर आएंगी, वृत्त का उन महिलाओं को दर्शाता है जो या तो भारतीय हैं या फिर तैराक हैं। भारतीय मतलब इसके अंदर तो सी भी है, और या फिर तैराक, तैराक मतलब तैराक कौन सा था, तैराक ट्रायंगल ये बड़ा वाला, तो डी, सी कॉमा डी आपका आंसर होना चाहिए। या तो भारतीय या फिर तैराक हैं, तो सी और डी हो गया आपका आंसर। सी डी ऑप्शन में ही नहीं है, ठीक है। तो देखते हैं दोबारा इसको। देखो जो आपका वर्ग है ये अंतरिक्ष को, और जो पहले मैं इसे छोटा कर लूँ, वर्ग है ये किसको दर्शा रहा है, अंतरिक्ष यात्रियों को, ओके। और त्रिभुज आपको तैराकों को दर्शाता है, ये त्रिभुज तैराक, तैराक, ठीक है। और आगे देखते हैं क्या है, वृत्त महिलाओं, ये वृत्त महिला। और आगे देखते हैं आयत, आयत ये भारतीय, भारतीय, ठीक है। अब क्या कह रहा है, अक्षरों का कौन सा समूह उन महिलाओं को दर्शाता है, महिला, उन महिला मतलब वृत्त के अंतर्गत आनी चाहिए ना, नहीं हाँ वृत्त के अंतर्गत आनी चाहिए ना, उन महिलाओं को दर्शाता है जो या तो भारतीय हैं, भारतीय मतलब बी सी हो गया, बी कॉमा सी, ठीक है, और या तो भारतीय या फिर तैराक हैं, तो डी सी हो गया, डी और सी, हाँ ये सही है। तो आपका आंसर होना चाहिए B C, B D C, B D C, हाँ ऑप्शन सी आपका मैच खा रहा है, बी सी डी, ठीक है, सही में आ गया, क्लियर हो गया बिल्कुल, ठीक है, बी सी डी। देखो वो कह रहा है कि ये मैंने काउंट नहीं कर पाया था, ये बी, ठीक है, मैंने सी डी देखा था, लेकिन ये भी तो है ना, ये आयत के अंदर भारतीय भी है तो ना, ये बी, बी और सी भारतीय है, महिला भी है, और डी, डी ये तैराक भी है और महिला भी है, ये सी भी तैराक भी है, महिला भी है। तो चलो आगे चलते हैं अब। तो बताइए कौन सी आकृति इसको पूरा करेगी। तो ये इस तरह से है, ये इस तरह से है, तो फिर ये इस तरह से है, इसी तरह से इसे बना देंगे, ये ठीक है, ये बना दिया। गोले को पूरा कर दो भाई, गोले को पूरा कर दिया, और क्या है, बस यही तो है। तो देखो इस तरह का, इस तरह का सिर्फ सी ऑप्शन है। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। नंबर ऑफ ट्रायंगल कितने हैं बताइए, इसमें कितने त्रिभुज हैं। ये हो गया तीन, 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 तीन और ये तीन, एक दो तीन चार पाँच छः, छः तीन अठारह तो ये हो गए, और एक ये हो गया आपका उन्नीस, और एक ये हो गया बीस, और एक ये हो गया बाईस, नहीं इक्कीस, और एक ये हो गया बाईस। तो बाईस ट्रायंगल होने चाहिए। कितने होने चाहिए, बाईस। हम्म, बाईस ही होंगे ना। हम्म, चलो इसको बताइए जल्दी से, इसका आंसर क्या होगा। जब मैं इसको यहाँ पर फोल्ड करूँगा तो एक यहाँ पर बनेगा, खोलूँगा तब एक यहाँ पर गोला बनेगा। तो ये एक पार्ट है, इस तरह के चार पार्ट होने चाहिए। तो देखो दो यहाँ पर, दो यहाँ पर, ऐसे तो कहीं है भी नहीं, तो सिर्फ ए ऑप्शन में है, ठीक है, ए ऑप्शन में है बिल्कुल। ओके, आगे चलें, अब अगला क्वेश्चन देखें। हम्म, बताइए इसका आंसर क्या होगा। ये दोनों तो होंगे नहीं, साफ दिखाई दे रहे हैं। ये, ये तो सही है, ठीक है, दोनों में, लेकिन जो तीर की डायरेक्शन है वो इधर है, और जब ये त्रिकोण ऐसा बनेगा तो जो इसकी डायरेक्शन है वो किधर हो जाएगी, ऐसे हो जाएगी। तो नीचे की साइड देखो किस में है, ऑप्शन ए में, तो ऑप्शन ए सही है। अब आगे चलो, ये कितना है चौदह और सत्रह कितना होता है, सत्रह दूनी सत्रह और दस सत्ताईस और चार इकतीस, इकतीस का वर्ग कितना होता है नौ सौ इकसठ। इस तरह देखो अगला दोनों का ऐड करके जो वर्ग बनना हो उसको देखो, देखो बारह और दस बाईस और एक इक्कीस, इक्कीस का वर्ग कितना होता है, हम्म? बारह दस बाईस और एक तेईस होता है ना, तो तीन तर का नौ, तेईस का वर्ग हो गया। हम्म, पच्चीस का छः सौ पच्चीस होता है, तेईस का कैसे हो जाएगा, उनती उन्नीस और दस, तो देखो पंद्रह और दस कितना हो गया आपका पच्चीस, पच्चीस चार उनतीस, नौ में इक्यासी नहीं होगा, आठ दो दस, ये भी नहीं होगा। देखो इसमें आपका ये कितना हो गया अठारह और ये हो गया बारह, ये तो होगा नहीं, ठीक है। अब ये कितना होता है बारह और दस बाईस और एक तेईस, तो तेईस का वर्ग कितना होता है, पच्चीस का वर्ग होता है छः सौ पच्चीस और तेईस का वर्ग है ये सात सौ उनतीस, ये भी गलत है, ये भी नहीं होगा। अब यहाँ पे देखो ये हो गया चौदह और ये हो गया पंद्रह, पंद्रह और उनतीस, उनतीस मतलब उनतीस नौ ने इक्यासी, तो ये भी नहीं होगा आपका, ये बिल्कुल सही है। उन्नीस और दस उनतीस, उनतीस और दो बत्तीस, बत्तीस का वर्ग कितना होता है एक हज़ार चौबीस, बी बी ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर है आपका। ये शायद ये हो गया, ठीक है, ये वाला पार्ट। आगे देखो आप, हम्म, ये क्वेश्चन देखो, इसको बताओ जल्दी से क्या होगा इसका आंसर।
ये देखो इसका आंसर हो गया आपका सी। क्या हम्म कौन सा है? सी ऑप्शन सही है। देखो ये ये रहा और ये हो गया, ठीक है, और ये हो गया, और यहाँ पे इस तरह से ये हो गया और ये और ये, तो आपका सी बिल्कुल सही आंसर है। आगे चलो अगला क्वेश्चन देखो क्या है। ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि उस संख्या को पहचाने जो निम्नलिखित श्रेणी से संबंधित नहीं है, इससे संबंधित नहीं है उस संख्या को पहचाने। ये आपका, ये आपका इक्यासी, इक्यासी में से चौवन, तो ग्यारह में से चार गया, कितना बचा जल्दी से बताओ। ग्यारह में से चार गया तो कितना बचा सात, ठीक है, कितना बचा सात, और यहाँ बचा सात, सात में से पाँच गया कितना बचा दो, सत्ताईस। अगला देखते हैं, चौदह में से छः गए कितने बचे, चौदह में से छः गए आठ, ठीक है, और आपका पाँच चार, चार में से तीन गया एक, अठारह, ठीक है। इसी तरह अगला अगर छत्तीस में से सत्ताईस घटाता हूँ तो कितना बचेगा, अगर छत्तीस में से मैं सत्ताईस घटाता हूँ, छः और तीन नौ, तो यहाँ से कुछ समय में आ रहा है सत्ताईस अठारह, ये सत्ताईस और अठारह नौ, नौ, तो अगला भी नौ, तो नौ और नौ कितना हो गया ये तीन, ठीक है, नहीं एक, नहीं जीरो, मतलब सत्ताईस में से नौ घटाया तभी तो मुझे मिला अठारह, अठारह में से नौ घटाऊंगा तभी तो नौ मिलेगा, नौ में से नौ घटाऊंगा जीरो मिलेगा, और जो जीरो मिलेगा वही घटेगा, तो ये आपका ट्वेंटी टू बिल्कुल गलत है, ठीक है। अब आगे चलते हैं, इसका आंसर बताइए जल्दी से क्या होगा, इसका आंसर बताइए जल्दी से क्या होगा। देखो चार और चार आठ, पाँच और पाँच दस, और एक और छः सात, और छः और आठ, छः और सात, देखो इसमें किया है इसने प्लस फोर और इसमें किया है प्लस पाँच, पाँच पाँच दस तभी तो होगा प्लस पाँच, और ए में कितना ऐड किया है, जी हो गया तो प्लस छः और इसमें प्लस सात। इसी तरह इसमें ऐड कर दो तो तीन में मैं चार ऐड करूँगा तो क्या आएगा, जी, तो जी तो सिर्फ इसमें है, ठीक है, यही। अब और देखते हैं ए में जब मैं कितना ऐड करूँगा, पाँच, तो पाँच ऐड करूँगा तो क्या बनेगा, तो बनेगा छः, तो ऑप्शन बी सही है, ठीक है। अब आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। चलो इसका आंसर बताओ, इसका आंसर क्या होगा जल्दी से। चलो इसको देखते हैं कैसे करते हैं, इसको ट्राई करते हैं। इसमें इन सबका आप डिफरेंस लीजिए, पैंतीस और इक्यासी, इसका डिफरेंस कितना हुआ, देखो नौ में से चार गया ये बचा पाँच, और आठ में से चार गया ये बचा चार, पैंतालीस का डिफरेंस है। इसमें देखेंगे इसमें कितने का है, तो ये हो गया आपका नवासी और ये हो गया बारह में से नौ गए कितने बचे, तीन, ठीक है, और यहाँ कितना हो गया आठ, ठीक है, सात, ये सत्रह, और सत्रह में से आठ गया कितना बचा नौ, तिरानवे। हम्म हम्म अब इधर देखो पैंतीस और ये कितना होता है, पैंतीस दूनी सत्तर, ठीक है, पैंतीस दूनी सत्तर और ग्यारह तो छियालीस, ठीक है। अब आगे देखो इसका डिफरेंस, तो तीन में से एक गया दो बचा, और यहाँ पे सत्रह, सत्रह में से आठ गया नौ बचा, तो ये बानवे हो गया। इसका देखो डिफरेंस, तो आठ में से एक गया कितना बचा सात, और दस में से आपका सात गया तो तीन, ठीक है। इसी तरह इसका डिफरेंस देखो, तो बारह में से आठ गया चार बचा, और सत्रह में से कितना गया, बारह में से आठ गया तो कितना बचा चार, और यहाँ पे बचा सात, जीरो और एक का चौहत्तर, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ समय में आ रहा है कि सैंतीस, सैंतीस दूनी कितना होता है चौहत्तर, मतलब पहली जो संख्या है उसका दो गुना, पहली संख्या के बीच जो डिफरेंस आ रहा है उसका दो गुना। इसी तरह इन दोनों के बीच डिफरेंस छियालीस आया, छियालीस दूनी बानवे, दो गुना। इस तरह इसमें पैंतालीस आया, लेकिन कितना होना चाहिए यहाँ नब्बे, लेकिन वो कितना है तिरानवे, तो यही बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अब इसका देख लो, ये सोलह इधर बचा और यहाँ पे कितना हो गया सोलह, सोलह दूनी बत्तीस, बत्तीस और इधर कितना डिफरेंस आ रहा है आपका ग्यारह, ग्यारह में छः गए पाँच, ग्यारह में छः गए कितने बचे पाँच, ठीक है। चलो इसको देखो एक बार, देखो ये सोलह छः सोलह हो गया, सोलह में चार गया कितना बचा, सोलह में से चार गए कितने बचे, सोलह में से चार गए आपके बचे कितने, बारह की दो हासिल एक। अब यहाँ पे क्या बचा, यहाँ पे बचा आपका जीरो, तो ये हो गया दस, और दस में से आठ गया दो, दो और एक तीन, बत्तीस। अब इधर देखो तो ये हो गया आपका एक सौ सोलह और एक सौ इक्यासी, ठीक है। तो ये हो गया ग्यारह, ग्यारह में से छः गया कितना बचा पाँच, और यहाँ हो गया सात, सात में से एक गया छः, और ये जीरो, बत्तीस दूनी चौंसठ और ये पैंसठ बैठ रहा है। इसको घटा के देखें एक मिनट, तो नौ में से चार गया पाँच बचा, और आठ में से चार गया चार बचा, और ये हो गया बारह, बारह में से नौ गया कितना बचा, बारह में से नौ गया तीन बचा, ठीक है। और यहाँ कितना बचा आपका सत्रह, सत्रह में से आठ गया कितना बचा, सत्रह में से आठ गया नौ, नाइन्टी थ्री। तो कहीं थोड़ी दिक्कत हो रही है, कहाँ पे हो रही है देखते हैं अभी, ठीक है। हेलो, तो इसमें बात करते हैं इस सवाल में, तो देखो इसमें क्या है, इसमें थोड़ी सी यहाँ पे मिस्टेक है, इसमें क्या है थोड़ी मिस्टेक है। देखो ये भी अलग बैठ रहा है, ये भी अलग बैठ रहा है, तो इसमें क्या है यहाँ वन सेवेंटी नाइन कर लो, वन सेवेंटी नाइन, तो इन दोनों का डिफरेंस नाइन नाइन जीरो, सत्रह में से आठ गया नौ, नब्बे हो जाएगा। यहाँ पे पैंतालीस है तो पैंतालीस दूनी नब्बे हो जाएगा, ठीक है। और इसी तरह ये दो गुना कर रहे थे, इसी तरह इसमें दो गुना कर रहे थे, लेकिन ये अलग हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन है, इसमें मिस्टेक थी थोड़ी। चलो आगे देखो अगला क्वेश्चन, तो इसका बताओ, चार ऑप्शन दिए हैं, इसमें आंसर बताइए क्या होगा। नाभिकीय ईंधन, प्राकृतिक गैस, जैव भार, कोयला। देखो नाभिकीय ईंधन अलग हो गया आपका, ठीक है, ये कृत्रिम है नाभिकीय ईंधन, ये सब प्राकृतिक हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या है, ये कह रहा है श्रेणी में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर क्या आना चाहिए भाई, जल्दी बताइए। देखो इसमें क्या किया है, दो का दो, दो में कितने का मल्टीप्लाई कर दिया है, डेढ़ का। अगर मैं देखूं तीन बट्टे दो का अगर मल्टीप्लाई करूं तो कितना हो गया तीन, ठीक है।
इसी तरह ये कितना है, तीन दूनी छः, दो का गुणा किया, फिर इसमें छः का कितने, छः में कितने का मल्टीप्लाई किया, तो इसमें किया इसने कितने का, जब पंद्रह होगा तो पाँच तीन पंद्रह, मतलब छः में कितने का मल्टीप्लाई किया, ढाई का, पाँच बट्टे दो, दो से ये कट गया, तीन पाँच तीन पंद्रह, ठीक है। तो इसमें दो का, इसमें ढाई का, पाँच बट्टे दो। इसी तरह पंद्रह में कितने का होगा, तो पंद्रह में तो दो का हो, कितने का होगा, हम्म? दो का होना चाहिए ना, तीन का, ऐसे चल रहा है, मुझे लग रहा है बढ़ के चल रहा है, ठीक है। पहले इसमें क्या हुआ, डेढ़ का हुआ, फिर दो का इसमें हुआ, ध्यान से दो, इसमें डेढ़ का मल्टीप्लाई हो गया तीन बट्टे दो का, और इसमें दो का हो गया। अब इसमें कितने का हो गया, पाँच बट्टे दो का, मतलब एक बढ़ रहा है। तो यहाँ पे दो का हुआ था, अब यहाँ पे कितने का होगा, तीन का, तो पंद्रह तीन पैंतालीस आंसर होना चाहिए, ऑप्शन डी। आगे देखो अगला क्वेश्चन देखो, ये कह रहा भौतिक विज्ञान, विज्ञान, जीव विज्ञान और जंतु विज्ञान, बताइए जल्दी से। तो आपका विज्ञान, ये हो गया विज्ञान, विज्ञान के अंदर भाई भौतिक विज्ञान भी आएगी, जीव विज्ञान भी आएगी और जंतु विज्ञान जीव विज्ञान के अंदर आएगी। इस तरह का देखो ऑप्शन ए सही है। इसका आंसर बताइए क्या होगा, इसका आंसर बताइए जल्दी से क्या होगा इसका आंसर। तो इसका देखो आंसर होगा डी, पहले होगा आपका बीजांड, फिर उसके बाद होगा अंडाशय, फिर उसके बाद वर्तिकाग्र, उसके बाद पंखुड़ी, ठीक है। तो आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। तो इसको बताइए इसका आंसर क्या होगा, इसका बताइए जल्दी से आंसर क्या होगा। तो देखो इसने इसमें क्या किया है, डी को क्या लिखा है सात, डी को क्या लिखा है सात, डी को इसने लिखा है सेवन और आर को लिखा है एट। तो इसी तरह मैं देखूँ आर को क्या लिखना चाहिए एट, लास्ट में एट होना चाहिए, तो ये दोनों हट गए, ठीक है। अब इसमें देखो और कौन सा है, और जो लास्ट का ई है, ई को इसने क्या लिखा है, ई को लिखा है इसने फोर, ई को फोर, तो लास्ट में फोर होना चाहिए। उसके बाद डी, डी को क्या लिखा है इसने, डी को लिखा है पाँच, कितना नहीं गलत कर दिया मैंने। ई को क्या लिखा है इसने, ई को लिखा है जीरो, ई को इसने जीरो लिखा है। देखो इसने लिखा है आर को क्या लिखा है, आर को लिखा है आठ, तो आठ लिख दिया मैंने।
और उसके बाद ई, ई को इसने क्या लिखा है, तीसरे नंबर पे ई को लिखा है जीरो, तो जीरो लिख दिया। ए को क्या लिखा है, ए को लिखा है इसने दो, तो दो लिख दिया। और फिर कहाँ गया, डी रह गया बीच में, तो डी को क्या लिखा है इसने, डी को लिखा है सेवन, सेवन। तो इस तरह का ऑप्शन देखो लास्ट से दिख रहा हो, eight zero seven two, eight zero seven two, तो आपका ऑप्शन बी सही है, एट जीरो सेवन टू। आगे देखो अगला क्वेश्चन, ये क्या कह रहा है कि प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर कौन सी आई, बताइए जल्दी से। तो इसमें दो हैं, इसमें तीन है, इसमें पाँच हैं, ठीक है, और इसमें तीन और तीन छः सात, तो इसमें नौ होने चाहिए। चार और चार आठ, चार और चार आठ, चार और चार आठ और एक नौ, तो इन दोनों में से कोई ऑप्शन होगा आपका। अब देखो इसमें क्या बढ़ा था, दो काले हो गए थे, अब इसमें दो काले मतलब तीन, तीन ब्लैक हो गए और एक ये हो गया, मतलब एक बढ़ रहा है, ठीक है। इसमें, इसमें तो एक बढ़ा था और इसमें कितने बढ़े हैं, दो। अब चार से ये कितने हो गए, तीन, दो चार छः और एक सात, हम्म? दो से कितने हुए, तीन, तो ठीक है, दो से तीन, तीन से पाँच, तीन से पाँच और पाँच से सात, ठीक है, दो चार छः सात, सात से नौ, दो चार छः आठ नौ, नौ होने चाहिए। अब इसमें देखो इसमें क्या हो रहा है, इसमें एक काला बढ़ा है, ठीक है, और इसमें कैसा बढ़ा है, इसमें एक ब्लैक और एक वाइट, ठीक है, और इसमें, इसमें आपका तीन ब्लैक थे तो चार ब्लैक हो गए और तीन ये हो गए, तो इसमें क्या हो जाएगा, इसमें आपका चार वाइट हो जाएंगे, एक दो तीन चार, ठीक है, और आपका ये ब्लैक बढ़ जाएगा, ये, ये यहाँ पे वाइट आ जाएगा और ये ब्लैक बढ़ जाएगा। तो इस तरह से आपका ऑप्शन बी होना चाहिए। कौन सा ऑप्शन होना चाहिए आपका, बी ऑप्शन होना चाहिए। चलो आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। तो अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या है, अगला इस आकृति में बताइए कौन सा आंसर होगा इसका।
देखो ये इस तरह से है, ठीक है, तो एक यहाँ पर भी बनेगा इस तरह से, एक इस कोने पर भी बनेगा, हम्म नहीं इस कोने पे यहाँ तो गोला बनेगा, ठीक है, और यहाँ ये इस तरह से हो जाएगा, ठीक है, और ये गोला इधर, एक गोला इधर, और ये इस कोने पर ये, और ये यहाँ पे गोला। तो इस तरह से देखो कौन सा आंसर है, बीच में दो गोले होने चाहिए। क्या किया इसने, देखो इसने पहले इसको ऐसे किया है, फिर ऐसे फोल्ड कर दिया है, फिर इसको टू पार्ट्स में डिवाइड किया है, इस वाले पार्ट को भी, ठीक है, दो पार्ट में। तो इसका देखो आंसर कैसे होगा, ये पहले इसमें टूटेगा, ठीक है, तब ये एक पार्ट बनेगा जाके। तो ये कहाँ पर है, ये आपका ये इस तरह से है, ठीक है। तो जब ये इस तरह से यहाँ पे जाएगा, इस तरह से आएगा, तो यहाँ ये पॉइंट बनेगा इस यहाँ पे बिल्कुल, ठीक है, और यहाँ पे ऐसा बनेगा ये, ठीक है, और इस कोने में ये ये कोना है, इस तरह का कोना हो जाएगा, और ये यहाँ पे पॉइंट बनेगा। तो ये तो ये हो गया, एक पार्ट बन गया। अब इसी तरह का इस इधर बनेगा, और इसी तरह की फिर इसकी मिरर इमेज बन जाएगी इधर की साइड, ठीक है। तो इसका आंसर कौन सा होगा, तो इसका आंसर बताइए जल्दी से कौन सा होगा। तो देखो एक ये और एक ये, ठीक है, और एक यहाँ पर पॉइंट और आपका एक इस कोने में, ठीक है। तो इसका आंसर मेरे हिसाब से कौन सा होना चाहिए, बी होना चाहिए, ठीक है। कौन सा आंसर होना चाहिए, बी। तो अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन बताइए इसका आंसर क्या होगा जल्दी से, इसका आंसर बताइए जल्दी से क्या होगा। तो देखो इसमें क्या कह रहा है ये क्वेश्चन, दूरी किलोमीटर, दूरी किसमें मापी जाती है, किलोमीटर में। तो आपका जो आयतन है वो किसमें मापा जाता है, लीटर में, ऑप्शन ए सही है। आगे चलो अगला क्वेश्चन देखो, एक सौ बत्तीस और ये हो गया आपका एक सौ छप्पन। तो इसने क्या किया है, इसमें दो का मल्टीप्लाई कर दिया, तीन का क्या नहीं प्लस कुछ किया है, ठीक है, जोड़ लो इसको। डिफरेंस देखो इनका डिफरेंस कितना है, तो छः में से दो गया कितना बचा, छः में से दो गया चार बचा, और पाँच में से तीन गया दो बचा, एक में से एक जीरो, चौबीस का डिफरेंस है। इस तरह अगर मैं इसमें चौबीस ऐड करके देखूँ तो कितना, चौरासी, चौबीस ऐड करके छियासी, चार सौ छियासी ऑप्शन बी होना चाहिए, ठीक है। आगे देखो ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि जो जी है वो एस का दादा है, जी एस का दादा है, ठीक है। बी को केवल दो पुत्र और दो पुत्र ई और एफ हैं, और क्या कह रहा है, ए बी, ए और बी जी के पुत्र हैं, ए और बी जी के पुत्र हैं, जी एस का दादा है। तो यहाँ से देखो इस तरह से होगा कुछ क्वेश्चन, जो ए और बी हैं वो जी के पुत्र हैं, ये जी हो गया और जी के दो पुत्र हैं, कौन, ए और बी, ठीक है, ये दोनों कौन है, भाई भाई होंगे, देख लेंगे। जी के दो पुत्र हैं और एस का मतलब क्या कह रहा है, जी एस का दादा है, तो ये इसका पुत्र है जी, ठीक है। अब क्या कह रहा है, बी को केवल दो पुत्र हैं, बी को केवल दो पुत्र हैं, ठीक है, इधर दो पुत्र हैं, ई और एफ, ई और एफ, ई हो गया और इधर एफ हो गया। तो क्या कह रहा है, एस का पिता कौन है, एस का पिता कौन है, तो एस का पिता ए होना चाहिए, ई और एफ तो इसके हैं, तो एस का पिता कौन होगा, ए होगा। Option C is the right answer. ये क्या कह रहा है, असंगत पूछ रहा है, इसमें देख लो असंगत में क्या है, एच जी आई, इसको करके देख लो, आठ और में से एक गया सात और प्लस दो, ठीक है, और फिर क्या किया, फिर एक गया, देखो क्या किया इसने, ये चार पर चार में से एक गया माइनस, और इसमें क्या किया है प्लस दो, फिर क्या किया है माइनस तीन, और फिर क्या किया है प्लस चार, हम्म, नहीं प्लस दो। अब ध्यान से देखो इसमें अठारह से क्यू बन गया माइनस एक, क्यू से उन्नीस, सत्रह से उन्नीस हो गया तो प्लस दो, और उन्नीस से सोलह हो गया माइनस तीन, और सोलह से बीस हो गया प्लस चार, ठीक है। तो इसमें कुछ डिफरेंस है इन दोनों में। अब टी ये बीस यू प्लस वन हो रहा है, टी यू प्लस वन हो रहा है, ठीक है।
ये मैंने क्या किया, ये यहाँ प्लस चार ही होगा ना, ठीक है, प्लस चार ही तो होगा। इस तरह एफ कितने पर है, छः पर, ये भी प्लस चार होगा। ये देखो अंतर अलग है, ठीक है, ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि इसमें पहले ही जुड़वा रहा है, प्लस वन करवा रहा है, जबकि पहला अक्षर क्या है, माइनस वन, ठीक है, पहले में क्या घट रहा है, माइनस वन घट रहा है, ठीक है। अब इसको देखिए, इसको आंसर को बताइए क्या होगा इसका आंसर, इसका आंसर बताइए जल्दी से क्या होगा। तो देखो इसमें क्या है, इसमें आपका ऑप्शन के हिसाब से देखते हैं कौन सा होगा। तो मैं अगर यहाँ पे रखूँ क्या, ए डबल बी ए और बी, यहाँ पे अगर बी हो जाए, ठीक है, और यहाँ पे बी हो जाए, रुको एक मिनट, इसमें अगर मैं ऑप्शन बी रखूँ देखो तो यहाँ पे ए डबल बी ए हो गया, और ये बी और ये बी, ठीक है, और ये ए और ये बी हो गया, और फिर क्या बचा, फिर आपका बचा ए और बी। तो देखो A double B A B, B double B A B, A double B A B और B double B A B, ठीक है, बन गया ये pattern, A double B A B, A double B A B, B double B A B, इस तरह से बन रहा है, और ये ए बी इस तरह से, ठीक है, ये रहा। तो ऑप्शन बी सही है बिल्कुल आपका, रख के देख लीजिए पैटर्न बनेगा, ठीक है। सबसे लंबा दिन जून, तो सबसे छोटा दिन, अच्छा सबसे लंबा दिन जून में होता है, तो सबसे छोटा दिन किस महीने में होगा, तो वो होगा आपका सबसे छोटा दिन दिसंबर में, ठीक है। ये कह रहा है कि दिए गए उसमें वर्गों की संख्या बताइए, कितने वर्ग हैं, ठीक है। तो इसमें वर्गों की संख्या बतानी है आपको 48। जल्दी बताइए इसकी कितने वर्गों की संख्या है। तो गिन लेते हैं इसमें सिंपली, ठीक है। इसमें क्या है देखो, इस तरह के देखो कितने बन रहे हैं। एक देखो ये हो गया बीच वाला, ये दिखाई दे रहा है, तो कितने हो गए पाँच, पाँच और पाँच कितने हो गए दस, और दस और पाँच कितना हो गया पंद्रह, ठीक है, कितने हो गए पंद्रह, तो ये हो गए। अब उसके बाद और गिनते हैं तो कितने हो जाएंगे, पंद्रह तो यही हो गए, ठीक है, साफ दिखाई दे रहे हैं। और कौन सा है? और देखो एक वर्ग ये हो गया सोलह, और एक वर्ग ये हो गया सत्रह, और ये तो गिन गिन लिया गया है। तो टोटल वर्ग कितने हो गए? सत्तर है। इसका आंसर बताइए क्या होगा। क्या कह रहा है ये? ये कह रहा है प्रतिबिंब दाईं ओर दर्पण रखा जाए, यहीं दर्पण रखना है दाईं ओर, ठीक है। तो बताओ इसका कौन सा होगा आंसर। ऑप्शन साफ दिख रहा है, कौन सा होगा? डी ऑप्शन, ये तो है ही नहीं, ये भी नहीं, ये भी नहीं, ठीक है। चलो अगला बताओ, अगला कौन सा क्वेश्चन होगा। गाय दूध देती है तो मधुमक्खी शहद, ठीक है। ऑप्शन कौन सा हो गया? B, A C F G I L, ठीक है। तो दूसरे का बताइए क्या होगा। देखो A C F G I L, ये इसने क्या किया है, प्लस छः कर दिया, प्लस छः कर दिया उसमें, इसमें भी प्लस छः कर दो ओ में, तो ओ में जब प्लस छः करोगे तो यू आएगा, ऑप्शन बी हो गया। तो ये है चौंसठ, ठीक है, सिक्सटी फोर एट और ज़ीरो वन, तो वन, ऑप्शन बी, ठीक है। आठ चौंसठ का क्या किया मैंने, वर्गमूल निकाल लिया है। जीरो वन का वर्गमूल निकालूंगा तो कितना होगा, ये कहाँ होगा, पॉइंट वन होगा, कितना होगा, point one, option A is the right answer, ठीक है। इन क्वेश्चंस को देखिए, ये धारा, नहर, घाटी, नदी, तो ये तीनों सेम हो जाएंगी, घाटी अलग हो जाएगी, ठीक है। तो आज हम क्लास यहीं छोड़ते हैं, ठीक है, आगे देखते हैं अगली क्लास, तो उसमें करा लेंगे जितने भी क्वेश्चन बचे हैं उतने, ठीक है। सब टाइप के क्वेश्चन वैसे हो चुके हैं यहाँ तक, और भी क्लास ले लेंगे, ठीक है। तो यहीं तक रहते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you for watching video. इसकी pdf टेलीग्राम से ले लेना, कोई भी डाउट हो तो आप पूछ सकते हो।